Hello everyone, welcome to my channel Study Bazaar. तो फ्रेंड्स, अभी हम लोग SSC CHSL 10+2 के मैथ के क्वेश्चन को देखेंगे। 12 तारीख, 13 तारीख, 14 और आज आपका 15 तारीख है। तो इन टोटल 10 शिफ्टों में जो भी आपके मैथ के क्वेश्चन पूछे गए थे, जिसमें आपके जो भी मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे गए थे, उसको हम लोग यहाँ पर आपके सॉल्व करने वाले, ठीक है। जो भी आपके टफेस्ट क्वेश्चन जो आपके बने थे 13 तारीख को, जो भी आपके, वो सब हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो जितने भी लोगों का आने वाले दिनों में एग्जाम है, तो आप लोग इस वीडियो को एनालिसिस के तौर पर ले सकते हो, देख सकते हो कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछे गए थे। और चूंकि मैंने यहाँ पर मॉडरेट लेवल का ही क्वेश्चन रखा है, अर्थमेटिक के क्वेश्चन बहुत सिंपल सिंपल बन रहे हैं, जैसे कि आप लोगों ने भी अब तक बहुत सारे एनालिसिस वीडियो देखा होगा। तो यहाँ पर पेपर का लेवल अप एंड डाउन हो रहा है, तो आप लोग घबराइए मत। आपका शिफ्ट में पेपर कैसा होगा नहीं पता, बट ये दिमाग में आप माइंड सेट करके रखो कि पेपर अगर आपके शिफ्ट में बाई चांस अगर आपका मॉडरेट आ रहा है या फिर कैलकुलेटिव आ रहा है, तो आपको उस वक्त घबराना नहीं है। ये सोच के अगर आप घबरा जाओगे कि पेपर आपका मॉडरेट आ गया अब आप कैसे करोगे, तो ये गलत होगा। फिर उस वक्त आप अपना सारा टाइम मैनेजमेंट को बिगाड़ दोगे। तो इसलिए आपको पहले से माइंड सेट करके जाना होगा। और चूंकि आप इतना एनालिसिस वीडियो देख चुके हो, तो अब आपके यहाँ पर कुछ नया पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। जो भी थ्योरम से क्वेश्चन आपको बन रहा है, तो डायरेक्ट देखो कि अगर वो क्वेश्चन अगर आपने देखा था एनालिसिस में, तो डायरेक्ट आप उसको वहाँ पर अप्लाई करो और फिर उसको जल्दी से सॉल्व करो। नहीं समझ आए उस चीज़ को स्किप करके आगे बढ़ना। वैसे करोगे तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाओगे, वरना अगर ईगो में ले लोगे ये सोच के कि आपने एनालिसिस में देखा था ये चीज़ होना चाहिए आपसे नहीं हो पाएगा, उस वक्त आप पूरा अपना पेपर को खराब कर दोगे। चीज़ें आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो इसको आप लोग एनालिसिस के तौर पर लो और जैसा पेपर आपका होगा आप अपना केवल बेस्ट देना, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर आपके क्वेश्चन हम लोग देखेंगे जो आपके थोड़े मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन पूछे गए थे। और बेसिकली मैं बता देता हूँ, अभी मैंने यहाँ पर 40 से 45 क्वेश्चन मैं रखा हूँ इस वीडियो में और इस मतलब मैंने स्लाइड में। तो इसमें आपके मैक्सिमम क्वेश्चन आपके ज्योमेट्री से होंगे, और जिसमें ज्योमेट्री में से सभी लोगों को परेशानी होती है, ज्योमेट्री के कुछ क्वेश्चन है, कुछ ट्रिग्नोमेट्री से है, और कुछ क्वेश्चन आपके मिसलेनियस में जैसे आपके एस आई सी आई से होंगे, वो मैं आपको केवल दिखाऊंगा कि इस तरीके से क्वेश्चन आपके बन रहे हैं और वैसे ही क्वेश्चन आपके बनेंगे भी। डेटा इधर से उधर होगा, बाद बाकी चीजें आपके वही रहेंगे। तो चलिए मैं सेशन को फिलहाल यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। तो मैं बता चुका हूँ ये सिर्फ एनालिसिस वीडियो होगा, तो आप लोग अपने हिसाब से देख सकते हो, ठीक है। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन है जो कि मैं आपको पूरा 12 तारीख से लेकर चल रहा हूँ, ठीक है, 15 तारीख तक। पहला क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि in a triangle X Y Z M N are the mid point of a side X Y and Y Z respectively. L is a point on side M N such that the ratio M L is to L N one is to two. If the length of M L is 3 centimetre, find the length of side Y Z. तो सबसे पहला ज्योमेट्री का क्वेश्चन जो 12 तारीख को पूछा गया था, बड़ी सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये क्वेश्चन आगे भी बनेगा, जरूर से बनेगा और बन भी चुका है। कोई ट्रायंगल है एक्स वाई जेड, ये हो गया एक्स वाई जेड, ये हो गया आपका एम और एन पॉइंट जो कि मिड पॉइंट है एक्स वाई और वाई जेड का। आगे क्या बोला है कि एल आपका कोई पॉइंट है एम एन पर, जिसमें से एम एल का दे रखा है रेशियो वन और ये टू दे रखा है। आपसे क्वेश्चन ने पूछा था वाई जेड का लंबाई बताओ। अब आपको ये भी दे रखा है साथ में कि एम एल की लंबाई तीन सेंटीमीटर है, इसका मतलब समझ आया, ये वाला दे रखा है तीन, तो इसका मतलब एक रेशियो का वैल्यू क्या हो गया तीन के बराबर, तो दो रेशियो का वैल्यू क्या हो जाएगा छः के बराबर। इसका मतलब एम एन की लंबाई क्या हो गई नाइन। अब आप जानते हो सिमिलर ट्रायंगल का प्रॉपर्टी, यहाँ पर एम एन क्या है, पैरेलल है वाई जेड का, जो कि मिड पॉइंट भी है एक्स वाई और वाई जेड का, तो इसका मतलब वाई जेड का क्या होगा, वाई जेड आपका एम एन का क्या होगा डबल होगा, यानी ये क्या हो जाएगा एटीन, इसका आंसर एटीन। क्लियर। एक क्वेश्चन आपका मिनिमम मैक्सिमम से पूछा गया था, ये क्वेश्चन केवल और केवल बारह तारीख को ही पूछा गया था, उसके बाद अभी तक देखने अभी तक मुझे भी नहीं मिला है, ठीक है। जो आपके पेपर में जो क्वेश्चन जो आ रहे हैं मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन अभी तक आपका नहीं बना है। तो देख लो एक क्वेश्चन आपका मिनिमम से पूछा गया था, यहाँ पर क्या था कॉसेक था और साइन था। अब आप देखो कॉसेक का इन्वर्स क्या होता है साइन, साइन का इन्वर्स क्या होता है कॉसेक, तो यहाँ पर इसलिए मिनिमम वैल्यू पूछा है, मैक्सिमम वैल्यू पूछता तो इन्फिनिटी हो जाता, तो ये तो टेंशन वाली बात नहीं है। तो आगे भी क्वेश्चन बन सकता है। तो डायरेक्ट फॉर्मूला क्या होता है इसका, अगर उल्टा है कॉसेक का इनवर्स साइन है और साइन का इनवर्स अगर कॉसेक हो या फिर टेन या कॉट में हो या फिर कॉस और या सेक में हो, तो फॉर्मूला क्या होता है two under root A into B. यहाँ पर ए आपका आठ हो गया, बी आपका पच्चीस हो गया, डायरेक्ट आप पुट कर सकते हो, यानी पच्चीस गुना आठ दो सौ, बाहर निकालोगे तो ten into two root two, यानी इसका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी रूट टू। क्लियर। तो ये आपके आने वाले दिनों में क्वेश्चन ऐसे बन सकते हैं, जैसे मिले क्वेश्चन डायरेक्ट आप पुट कर देना। एक क्वेश्चन इसको देखो, यहां पर क्या बोला कि कोई कॉर्ड है A B subtend an angle of one one eight degree, यानी one hundred eighteen degree at the centre of circle, find out the angle made by the chord at tangent passing through point B. यानी सिंपली क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि कोई एक आपका सर्कल हो गया, ठीक है, कोई कॉर्ड हो गया, कॉर्ड आपका सेंटर पर एंगल कितना बना रहा है एक सौ, एक सौ अठारह डिग्री का, यानी ये वन वन एट हो गया, ठीक है। ये अब मैं नाम भी दे देता हूं, ये आपका ए हो गया तो ये आपका बी हो गया। अब आपको क्या बोला है कि find out the angle made by the chord at tangent passing through B point, यानी आपका कोई एक टेंजेंट पास होता है बी पॉइंट से, आपको ये एंगल बताना है, कॉर्ड से टेंजेंट का बीच का एंगल बताना है, यानी ये वाला एंगल बताना है। बताओ अब आप जानते हो कि नहीं जानते हो, बहुत अच्छा तरीके से जानते होंगे। अगर कोई भी कॉर्ड से सेंटर पर एंगल अगर एक सौ अठारह डिग्री, डिग्री बन रहा है तो सेम कॉर्ड से सरकमफ्रेंस पे क्या बनता है, आधा बनता है, यानी ये कितना बनेगा, थोड़ा सा माफी चाहूंगा, डायग्राम समझ रहे हो ना, तो ये कितना होगा 59 डिग्री होगा, होगा कि नहीं होगा, जरूर होगा। अब आप लोग मुझे बताओ, अगर ये 59 डिग्री है तो ये भी क्या होगा 59 डिग्री होगा अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम से, क्योंकि अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम क्या कहता है कि टेंजेंट और कॉर्ड से बना एंगल इक्वल होता है किसके, उसके अल्टरनेट सेगमेंट का, यानी ये क्या है 59, तो इसका आंसर हो जाएगा 59 डिग्री।
क्लियर? उम्मीद करता हूँ सभी लोगों को समझ आया होगा। अभी मैं डिटेल से एकदम भी कुछ नहीं बताऊंगा क्योंकि डिटेल से समझने का कोई समय ही नहीं है आपको। जहां क्वेश्चन दिखे डायरेक्ट आप लगा सकते हो। चलो एक क्वेश्चन ये, एक त्रिभुज एबीसी का एक वृत्त में इस प्रकार का अंकित किया हुआ है कि त्रिभुज का एक भुजा 24 सेंटीमीटर और वृत्त की त्रिज्या 15 सेंटीमीटर है। वृत्त के केंद्र से त्रिभुज उस त्रिभुज के उस भुजा की दूरी का पता लगा है। अब देखो यहाँ पर फिर से कोई एक सर्कल हो गया, उसके अंदर में एक ट्रायंगल हो गया जिसमें से एक भुजा दे रखा है। अब मुझे बताओ अगर ये सेंटर हो गया, यानी ये आपका सेंटर हो गया, तो सरकम रेडियस कितना दे रखा है? सरकम रेडियस दे रखा है पंद्रह का, यानी ये पंद्रह हो गया। वैसे आप किसी को भी मान सकते हो, ये हो गया सब आपका रेडियस ही हो गया। अब आप कोई सा साइड को भी आप पकड़ लोगे, जैसे सपोज that मैं मान लेता हूं कि ये साइड आपको दे रखा था कितना, चौबीस का। अब आप जानते हो अगर ये चौबीस है तो ये जो साइड है ये सर्कल का क्या काम कर रहा है, मान लो सपोज that chord का काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो सेंटर से हम एक जब हम लाइन डालेंगे तो क्या होगा, परपेंडिकुलर लाइन इस पे आएगा, यानी मैं कह सकता हूँ ये 90 डिग्री यहाँ पर बनाएगा, तो इसका मतलब ये क्या हो गया, ये 12 हो जाएगा, तो ये भी 12 हो जाएगा, आधा आधा में बांट देगा। बात समझ रहे हो? ये आखिर जो साइड है वो क्या काम कर रहा है, कॉर्ड की तरह काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है? तो हम सेंटर से एक लाइन ड्रॉ कर रहे हैं तो क्या होगा, 90 डिग्री। बात समझ रहे हो? तो ये 12, अब देखो ये 15, तो आप ये नहीं निकाल लोगे पाइथागोरस थ्योरम से, ये 15 ये 12, तो ये क्या होगा, 9, 9 12 15 का ट्रिपलेट बनता है। बात खत्म। यानी आप कह सकते हो यहाँ पर कितना हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा 9। सेंटर से लेकर आपका कोई भी साइड से आप निकालते तो 9 ही होता। क्लियर? चलिए एक क्वेश्चन आपका रिमाइंडर थ्योरम से पूछा गया था, ये भी क्वेश्चन केवल 12 तारीख को ही पूछा गया था, उसके बाद अभी तक अभी देखने नहीं मिला है रिमाइंडर थ्योरम से क्वेश्चन। क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था इसको 78 से विभाजित करने पर क्या मिलता। तो देखो सबसे पहले तो अगर आपको थ्योरम सब पता होता तो फिर आप बना पाते, हालांकि बेसिक से भी बना लोगे तो बहुत सिंपल सा बन जाएगा। विल्सन थ्योरम का अगर आप यूज जाते तो जल्दी बना लेते हैं। देखो यहाँ पर सिंपली देखो 77 के पावर में क्या है, 77 है, प्लस 77 है, इसको डिवाइड करना है 78 से, तो सेपरेट सेपरेट आप डिवाइड कर सकते हो, सेपरेट सेपरेट। अब आपको पता है 77 को जब हम डिवाइड करेंगे 78 से तो रिमाइंडर क्या बचेगा, पॉजिटिव में 77 बचेगा, नेगेटिव में माइनस वन बचेगा। क्योंकि अगर केवल अगर इसमें और वन ऐड होता तो बताओ रिमाइंडर जीरो होता है कि नहीं होता, होता ना, तो बस माइनस वन रिमाइंडर। अब माइनस वन के पावर में क्या है, सेवेंटी सेवन है, आपको पता है माइनस के माइनस वन के पावर में अगर ऑड नंबर है तो क्या होगा, माइनस वन ही होगा। अब यहाँ पर सेवेंटी सेवन को जब डिवाइड करोगे सेवेंटी एट से तो रिमाइंडर क्या होगा, माइनस होगा, ठीक है, माइनस वन होगा। मगर चूंकि आपको पता है आपके आंसर जो होते हैं रिमाइंडर कभी भी आपका माइनस में नहीं होते, इसलिए हम लोग क्या करते हैं जो भी डिवीजर होता है उससे प्लस कर देते हैं। बात समझ रहे हो? तो फिलहाल यहाँ पर पॉजिटिव रिमाइंडर क्या होगा, 77 होगा, तो 71 से वन जाएगा तो कितना हो जाएगा, 71 में से 1 जाएगा तो 76, यही मेरा रिमाइंडर कहलाएगा आंसर। समझ गया?
एक क्वेश्चन आपका अलजेब्रा से है। अब देखो ये अलजेब्रा से क्वेश्चन मैं केवल दिखा रहा हूँ, यहाँ पास अलजेब्रा से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, दो से तीन तीन क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जरूर से आपके शिफ्ट में भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब देखो यहाँ पर कुछ अलजेब्रा के क्वेश्चन जो है, जैसे कि पहला क्वेश्चन देखोगे, पहला क्वेश्चन आप सिंपली कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जहां पर आप हिट एंड ट्रायल कर सकते हो, ए और बी का वैल्यू डायरेक्ट आप मुंह से बैठा सकते हो। जैसे कि अगर मैं इसी क्वेश्चन में अगर देखूं, ए प्लस बी का वैल्यू क्या दे रखा है ग्यारह, ए बी का वैल्यू दे रखा है प्रोडक्ट में पंद्रह, आपसे A square plus B square पूछा था। तो हम लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट सबसे पहले हम लोग हिट एंड ट्रायल से ही कोशिश करते हैं कि बन जाए तो ठीक है, कुछ हम लोग को फॉर्मूला का झंझट में नहीं फंसना पड़ेगा, ठीक है। हालांकि ये तो छोटा क्वेश्चन है तो आपको जल्दी हो जा रहा है, बात समझ रहे हो। तो हिट एंड ट्रायल से भी आप पता लगा सकते हो, वरना जब समझ आ जाएगा कि हिट एंड ट्रायल से नहीं होगा तो फॉर्मूला लगा सकते हो। क्योंकि यहाँ पर देखो ए बी का प्रोडक्ट कितना पंद्रह, हम लोग सबसे पहले प्रोडक्ट पे ही हम लोग देखते हैं कि प्रोडक्ट से क्या निकल रहा है। तो पाँच गुना तीन पंद्रह होता है और एक आपका पंद्रह गुना एक होता है। अब आप मुझे बताओ पाँच गुना तीन पंद्रह, पंद्रह गुना एक पंद्रह, तो यहाँ पर कोई भी वैल्यू इसको होल्ड कर रहे हैं क्या? पाँच तीन आठ और पंद्रह एक सोलह हो रहा है, यानी यहाँ पर आपका नहीं हो रहा है। डायरेक्ट आपको फॉर्मूला अलजेब्रा के मेथड से बनाना पड़ेगा। तो डायरेक्ट आप यहाँ पर लगा सकते हो ए प्लस बी का होल स्क्वायर, दोनों जगह स्क्वायर कर दोगे तो क्या आ जाएगा A square plus B square plus two A B, A B का भी वैल्यू पंद्रह है, यानी पंद्रह और दो तीस, और ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस माइनस तीस, इसका आंसर हो जाएगा नाइन्टी वन। क्लियर? तो ये चीज मैं बताना चाहता हूँ कि जरूरी नहीं है कि आपका डायरेक्ट आपका हिट एंड ट्रायल से बन जाए, बन जाए तो ठीक है, वेल एंड गुड, और नहीं बने तो आप जल्दी से फॉर्मूला से बना लेना, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पर जो है आपका अलजेब्रा का क्वेश्चन है, जो कि super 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 important formula है, जो कि आपके एसएससी से क्वेश्चन बनते हैं, हर बार बनते हैं। फॉर्मूला क्या होता है मैं पहले वो डिस्कस कर लेता हूँ, ठीक है। आपको पता है तो एक बार रिवाइज हो जाएगा, जिनको नहीं पता तो ये फॉर्मूला डायरेक्ट याद कर लो, क्वेश्चन आए डायरेक्ट पुट करके आंसर बना के निकल जाना, कोई आपको इधर उधर देखने का जरूरत नहीं है कि क्या हुआ नहीं हुआ, बस देख लेना क्या गिवन है और क्या गिवन नहीं है। यहाँ पर हो जाएगा x square plus y square plus z square minus X Y Y Z Z X. अगर आप इसी क्वेश्चन में देखोगे तो आपसे ये वाला पूछा गया, यानी ये वाला पूछा गया, तो आप नहीं निकाल लोगे अब इससे वैल्यू इसका। देखो ना x plus y x cube y cube z cube का वैल्यू कितना दे रखा है, पचहत्तर दे रखा है, minus three x y z, x y z का पंद्रह, यानी पंद्रह गुना तीन पैंतालीस, इतना का वैल्यू कितना दे रखा है दस, तो ये नीचे आ जाएगा डिवाइड हो जाएगा, यानी पचहत्तर में से पैंतालीस जाएगा तीस, और तीस को दस से भाग देंगे तीन, यानी इसका आंसर हो जाता तीन। क्लियर? अब देखो ये तो हो गया स्टैंडर्ड फॉर्मूला। कभी कभी आपको यहाँ पर x square plus y square plus z square, कभी कभी यहाँ पर आपको ना एक्स स्क्वायर नहीं देता है यहाँ पर जनरली, क्योंकि वो आपको इतना सिंपल से नहीं दे देता है क्वेश्चन में, ये तो सिंपल से था। कभी कभी यहाँ पर आपको, कभी कभी नहीं, आपको जनरली ज्यादातर x plus y plus z का होल स्क्वायर दिया जाता है।
जब x plus y plus z का जब होल स्क्वायर जब आपको गिवन होगा तब उस वक्त ये फॉर्मूला जब लगाने जाओगे तो आपको ये फिर चाहिए होगा। तो इसको निकालने के लिए फिर आपको a plus B plus C का होल स्क्वायर से निकालना होता है। तो उतना करने का समय नहीं होता, डायरेक्ट आपका इसका भी एक और जब आप इसको डिराइव करके निकालोगे तो एक और फॉर्मूला बन जाता है जो मैं लिख देता हूँ यहाँ पास, उसको भी x cube plus y cube plus z cube, ये सब वैसे ही रहेगा एज it is. यही चीज मैंने बताया, जैसा क्वेश्चन होगा उसके हिसाब से आप फॉर्मूला बस याद रखोगे तो डायरेक्ट पुट कर पाओगे। यहाँ पर आपको दिया रहेगा x plus y plus z का होल स्क्वायर माइनस थ्री, ये थ्री टाइम्स होता है एक्स वाई वाई जेड, ठीक है, ये वाई जेड हो गया और ये हो गया जेड एक्स। क्लियर? तो जो भी हो आप अपना देख लेना कि क्या है क्या नहीं है। क्लियर हो गया, समझ गए? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट सबसे इसमें भी दो क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन आइसोसेलेस ट्रायंगल से है। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल से क्वेश्चन आपका बन रहा है, ये जरूर से देख लेना। अभी तक जितने भी दस शिफ्ट ग्यारह शिफ्ट हुए हैं ना, ग्यारह दस ग्यारह शिफ्ट हुए हैं ना, चार पांच शिफ्टों में पूछा जा चुका है। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल का हम लोग जानते हैं प्रॉपर्टी, दो साइड इक्वल होता है, जो कि आपको दे रखा है, ये दस ये दस, अनइक्वल साइड कितना है सोलह है। अब आप जानते हो आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो हम एक परपेंडिकुलर डालेंगे तो क्या होगा, आधा आधा इसको डिवाइड कर देगा, यानी ये हो जाएगा आठ, ये हो जाएगा आठ। तो इसका मतलब आपको यही केवल हाइट निकालना था। हाइट निकालना है तो आपको पता है ये दस ये आठ, तो ये क्या होगा छः, क्योंकि ट्रिपलेट हो गया। ट्रिपलेट नहीं भी होता तो कोई फर्क नहीं पड़ता, दस का स्क्वायर माइनस आठ का स्क्वायर करके वो ही हो जाता। समझ गए? तो बस फिलहाल इसका आंसर हो जाएगा सिक्स। नेक्स्ट देखो, साथ में ही है एक और क्वेश्चन है। अब ये क्वेश्चन देखो क्या बोला, in a triangle ABC M N are mid point of side A B and A C respectively, line M C and N B intersect each other at point G, find the ratio of the area of triangle M G N to the area of A B C. अब इस क्वेश्चन में देखो ये भी एक स्टैंडर्ड थ्योरम है। अगर आपसे थ्योरम इस तरीके से बन गया या फिर इस पे क्वेश्चन बन गया तो भी आप डायरेक्ट बना लोगे, मगर जब कब बना पाओगे, जब आप चीज समझोगे तभी। यहाँ पर फिर से क्या बोला, कोई ट्रायंगल है A B C, M N आपका मिड पॉइंट है ए बी और आपका ए सी का, ये हो गया एम, ये हो गया एन। अब क्या बोलना है कि एम सी और एन बी एक दूसरे को इंटरसेक्ट करता है जी पॉइंट पर। इसका मतलब समझ आया, ये अगर ये इसको जी पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहा है ना तो इसका मतलब ये इस ट्रायंगल का सेंट्रोइड है, सेंट्रोइड है। तो इस सेंट्रोइड से आपसे क्या पूछा है, आपसे क्वेश्चन ने पूछा है कि ये जो ट्रायंगल है छोटा सा छोटकू ट्रायंगल एम जी एन और ये पूरे बड़े ट्रायंगल का एरिया का अनुपात पूछ रहा। तो आपको पता होना चाहिए अगर ये एम जी एन जो एरिया होगा ना, ये इस ट्रायंगल का एरिया, ये पूरे ट्रायंगल का वन बाई ट्वेल्व पार्ट होता है। समझ आ रहा है? अगर ये ट्रायंगल अगर पूरा अगर कुछ भी होगा उसका एक बटा बारहवां भाग होता है ये आपका ये छोटकू ट्रायंगल। इसका मतलब इसका रेशियो क्या हो जाएगा, वन बाई ट्वेल्थ का रेशियो हो जाएगा, यानी इसका आंसर सिंपली वन बाई ट्वेल्थ हो जाता अगर पता होता तो। अब हो सकता है कि नेक्स्ट आपको कभी भी पेपर में आपको अब क्या दे देगा क्वेश्चन में कि सपोज that पूरे ट्रायंगल का एरिया आपको बता दिया जाएगा 48 है या समथिंग कुछ भी आपको दे दिया जाए। अब आपसे पूछ ले कि बताओ इसका एरिया क्या होगा, तो मैंने क्या बताया, इसका बारहवां भाग होता है वो छोटा ट्रायंगल, यानी ये क्या हो जाएगा चार हो जाएगा। समझ गए? तो क्वेश्चन इसी पर बेस इसी तरीके से बनते हैं आपके पेपर में। जैसे कि एक और मैं बताता हूँ, ये तो हो गया इसका मिड पॉइंट से नीचे बाइसेक्ट में बना है ना। एक होता है उसका मिड पॉइंट से अगर बनेगा ट्रायंगल तो कितना होता है ये भी आपको पता ही होगा। मिड पॉइंट से अगर ट्रायंगल बन रहा है तो ये ट्रायंगल क्या होगा, पूरे ट्रायंगल का एक चौथाई होता है, ये जानते हो ना। तो ऐसे भी क्वेश्चन आपके पीछे में एसएससी में बन चुके हैं, तो कुछ भी बने आपको फंसना नहीं है। चलिए एक क्वेश्चन इसको देखो, यहाँ पर बोला two chord A B C D of circle intersect each other at point P such that A B fifteen B P nine C P three find the length of P D. अब ये क्वेश्चन आपका कॉर्ड इंटरसेक्ट है, ठीक है। कॉर्ड इंटरसेक्ट थ्योरम छोटा सा पता होना चाहिए। कोई दो कॉर्ड है एक दूसरे को काट रहा है, सपोज that मान लो ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ये डी हो गया, पी पॉइंट पर काट रहा है, तो कॉर्ड इंटरसेक्ट थ्योरम होता है क्या है कि C P into P D equal to A P into P B के बराबर होता है। बस ये भी याद करके रखो, ये भी बन चुका है, काफी चार पाँच छः सात शिफ्ट में पूछा जा चुका है, जरूर से बनेंगे ही बनेंगे क्वेश्चन। तो फिलहाल अगर मैं इसमें अगर बात करूँ तो आपको क्या क्या गिवन था, ए बी गिवन था, ए बी मतलब टोटल दे रखा था, जिसमें से बी पी आपको नौ सेंटीमीटर दे रखा था, यानी ये वाला नौ दे रखा था, ये पूरा पंद्रह है तो ये क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, बचा छः। फिर आपको सी पी ये तीन दे रखा था, आपसे ये एक्स पूछा था, यानी छः गुना नौ क्या हो जाएगा, चौवन, चौवन को तीन से भाग दोगे तो अठारह, यानी इसका एटीन आंसर हो जाता। समझ गए? एक क्वेश्चन इसको देखो, यहां पर क्या बोला गया था कि कोई कॉर्ड है एम एन जो कि subtend an angle of 90 degree at the centre of O of the circle, if the area of M O N is 36 centimetre square then the area of circle will be. अब यहां पर क्या बोला है कि कोई एक फिर से सर्कल है जिसके अंदर में एक ट्रायंगल है जिसका आपको सरकम रेडियस दे रखा है, ध्यान से देखिएगा आपको सरकम रेडियस दे रखा था ना, नहीं सॉरी सॉरी माफ कीजिएगा मैं <laughs> कुछ और समझ लिया। यहां पर क्या बोला है कि कोई एक सर्कल है, इस, इस सर्कल में जो कॉर्ड है आपका एम एन, ये आपका सेंटर पर एंगल बना रहा है, कितना बना रहा है, नब्बे डिग्री का बना रहा है, ये 90 डिग्री का बना रहा है। अब जैसे मेरा 90 डिग्री दिमाग में आता है तो मेरे दिमाग में आता है कि ये 90 डिग्री है तो इसका मतलब ये राइट एंगल ट्रायंगल है। अब आप समझ चुके हो ये क्या रेडियस हो गया, ये भी मेरा रेडियस हो गया, यानी दोनों साइड इक्वल होगा। अब ये आर ये आर, तो बस अब आप यहाँ आपको यही चीज एरिया भी दे रखा था, कितना दे रखा था, छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, half into base into height, यानी हाफ और बेस और हाइट क्या है आर आर, यानी R square equal to thirty six. तो आर स्क्वायर का वैल्यू क्या आ गया, बहत्तर आ गया। तो एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। ध्यान दीजिएगा आर स्क्वायर का वैल्यू आपके पास रेडीमेड है, तो बहत्तर पाई इसका करेक्ट आंसर हो जाता। क्लियर?
चलिए एक क्वेश्चन इसको देखो, सर्कल से भर भर के क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या बोला, दो, two concentric circle with radius 13 centimetre 5 centimetre are drawn, find out the length of chord of bigger circle that is tangent to the smaller circle. अब आपको क्या दे रखा है कि कोई दो कॉन्सेंट्रिक सर्कल है, आपको पता है दो कॉन्सेंट्रिक है तो ये इसके अंदर में एक सर्कल बना होगा। रेडियस छोट, छोटकू रेडियस, छोटा सर्कल का रेडियस दे रखा है कितना, 5 दे रखा है, और बड़े वाले का कितना दे रखा है, 13 दे रखा है, यानी मैं कह सकता हूँ ये 5 होगा तो यहाँ पर क्या होगा, 8 होगा। आपसे क्या पूछा है, find out the length of chord of bigger circle, यानी बड़े सर्कल का आपको कॉर्ड बताना है, लंबाई कॉर्ड का, जो कि आपका छोटे सर्कल का टेंजेंट की तरह काम कर रहा है। देखो ना, टच कर रहा है ना एक्सटर्नली पॉइंट पर, यानी ये इसका टेंजेंट का काम कर रहा है और ये बड़े सर्कल का क्या कहला रहा है, कॉर्ड कहला रहा है। तो इसी कॉर्ड का लंबाई आपको बताना है। अब आप समझ चुके हो, यानी यहाँ से मैं ये ऐसे डाल सकता हूँ क्योंकि ये क्या है, मेरा रेडियस है। ध्यान से देखिएगा बड़े वाले सर्कल का रेडियस, तो बड़े वाले सर्कल का रेडियस क्या हो गया, 13 हो गया। और आपको अभी मैंने बताया कि सेंटर से अगर हम लाइन ड्रॉ करेंगे तो क्या होता है, आधा आधा आपका दोनों को डिवाइड करता है, यानी ये क्या हो गया, 90 डिग्री पर हो गया। अब आप देख सकते हो इतना का, अब जैसे कि ये देखो, इसमें आपको ये पता चल गया 13 है और ये पता चल गया 5 है, तो आप ये वाला पाइथागोरस थ्योरम से नहीं निकाल लोगे कि क्या होगा, तो ये 13 का स्क्वायर 5 का स्क्वायर क्या हो जाएगा बताओ, तो 13 का स्क्वायर 13 5 12, यही तो ट्रिपलेट बनता है ना, 5 12 13 का ट्रिपलेट, यानी ये आपको पता चल गया ये 12 होगा तो ये भी क्या होगा 12, यानी 12 12 24, तो कॉर्ड का लंबाई 24, जो कि इसका टेंजेंट का लंबाई भी आप कह सकते हो 24। एक क्वेश्चन इस तरीके से था, बोला गया था the radius of circle is 8 centimetre, find the, find the distance between the two parallel tangent of the circle. तो एकदम सिंपल सा था, ये कोई हो गया सर्कल जिसमें दो पैरेलल टेंजेंट है। अब पैरेलल टेंजेंट है तो मतलब ये इस तरीके से ही पैरेलल हो सकता है। रेडियस आपको दे रखा था 8, तो उनके बीच में दूरी पूछ रहा था, तो देखो ये 8 है तो ये भी 8 ही होगा ना, तो 8 8 16, यानी डायमीटर ही मेरा डिस्टेंस हो जाता उन दोनों टेंजेंट का दूरी, यानी क्या हो जाएगा 16। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन बन चुका है। एक क्वेश्चन इसको देखो, यहाँ पर क्या बोला, दो सर्कल है, two circle having radius 8 centimetre 15 centimetre, find the radius of the circle whose area equal to the sum of the area of this two circle. अब देखो यहाँ पर दो सर्कल है जिसका एरिया आपको दे रखा है, सॉरी दोनों सर्कल का रेडियस दे रखा है ना, एक का 8 दे रखा है और एक का 15 दे रखा है। अब क्या बोला है कि दोनों सर्कल का एरिया का सम, ठीक है, दोनों सर्कल का एरिया का सम एक बड़ा वाला सर्कल के बराबर है और आपसे इसी बड़े सर्कल का रेडियस पूछ रहा। तो आपको कुछ समझ आया, कुछ करना की जरूरत नहीं था। यहाँ पर देखो ये छोटे सर्कल का एरिया क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, इसका क्या हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, इसके साथ बराबर होगा।
आर वन स्क्वायर, तो पाई पाई कॉमन हो गया, आठ का स्क्वायर अब पंद्रह का स्क्वायर, यही चीज समझना था, आठ का स्क्वायर पंद्रह का स्क्वायर यानी क्या हो जाएगा टू एटी नाइन, और ये क्या हो गया पाई आर डैश का स्क्वायर, यानी पाई से पाई कैंसिल, यानी आर वन क्या आ गया सेवनटीन, क्योंकि ट्रिपलेट ना बन रहा है, देखो ध्यान से आठ पंद्रह सत्रह, समझ आया मैं क्या बोल रहा हूँ, तो बस ये इसका क्या हो जाएगा, यानी इसका रेडियस हो जाएगा सत्रह। क्लियर है सभी लोगों को? चलिए एक क्वेश्चन इसको देखो, यहां पर क्या बोला था, एक त्रिभुज की भुजाएं 12 सेंटीमीटर, 35 सेंटीमीटर और 37 सेंटीमीटर है, त्रिभुज के परिवृत्त की त्रिज्या को ज्ञात करें। अब देखो आपसे पूछा सरकम रेडियस, तो ये तो सिंपल हो गया सरकम रेडियस, जैसे कि सपोज that ये हो गया सर्कल और सर्कल के अंदर में कोई ट्रायंगल है। अब जो ट्रायंगल का भुजा दे रखा था वो देख के ही दिमाग में लग गया कि ये 12 होगा, ये 35 होगा, ये 37 होगा, क्योंकि ये आपको देख के पता चल रहा है 12, 35 और 37 क्या है, एक ट्रिपलेट है। ट्रिपलेट है तो मतलब समझ आया ये राइट एंगल ट्रायंगल है। अब आपको पता है अगर इस सर्कल का अगर आपको क्या निकालना है, सरकम रेडियस, अगर रेडियस निकालना है तो इसका मतलब ये डायमीटर, ये डायमीटर की तरह काम कर रहा होगा, हाइपोटेनस क्या कर रहा है, हाइपोटेनस जो है डायमीटर की काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो बस इसी का आधा कर दो तो क्या हो जाएगा, आधा साढ़े एटीन। कितना सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया था। अगर क्वेश्चन में सपोज that आपसे इन रेडियस पूछता, ऐसे ही क्वेश्चन में अगर आपसे इन रेडियस पूछता, इस मतलब इसका रेडियस पूछता, तो इसका एक छोटा सा फॉर्मूला क्या होता है आर निकालने का, तो याद रख लो इसको जरूर से, P plus P मतलब perpendicular plus base minus hypotenuse by two, समझ गए, यानी परपेंडिकुलर प्लस बेस यानी 12 प्लस 35 सैंतालीस हो गया, सैंतालीस में से 10 जाएगा 10, यानी 10 का 2 से भाग देंगे 5, यानी इन रेडियस आपका होता है 5। तो कुछ भी पूछा जाए आपको फंसना नहीं है। एक क्वेश्चन देखो, ये है आपका एसआई से क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, इसको भी मैं दिखा लेता दिखा देता हूँ। यहाँ पर क्या बोला गया था, एक व्यक्ति ने एक निश्चित ब्याज का दर पर बारह हजार रुपये उधार लिया, चार महीने के बाद उससे दुगुना ब्याज दर पर छह हजार रुपये अधिक उधार लिए, एक साल बाद उन्होंने साधारण ब्याज के रूप में अट्ठाईस सौ रुपये दिए, तो ब्याज का दर ज्ञात कीजिए। देखो आपसे रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछा है, अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा कैलकुलेशन आपको अपना फास्ट रखना था, बाद बाकी आप पहले पढ़ते साथ ही आप थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या बोल रहा है। क्वेश्चन था नॉर्मल सही, बस आपको उस समय प्रेशर होता है, मैं मानता हूँ, चूंकि मैं कुछ लोग बोलते हैं कि बहुत पेपर इजी था, तो मैं मानता ये चीज़ नहीं मानता हूँ कि पेपर बहुत ईजी था। तेरह तारीख का फर्स्ट शिफ्ट, वहाँ पर पेपर का लेवल था वो अप एंड डाउन हुआ था। अब वहाँ पर पेपर कैलकुलेटिव भी थे, ठीक है, तो वहाँ अभी जैसे कि नॉर्मली हम लोग जब घर में क्वेश्चन देखते हैं तो ईजी लगता है, बट जब वही एग्जाम में जब क्वेश्चन देखते हैं तो थोड़ा सा लगता है कि ये कैसा क्वेश्चन, उस समय बहुत डर जाते हैं, तो उस वक्त क्वेश्चन का लेवल अपने आप ईजी क्वेश्चन भी हाई हो जाता है। तो ये मैं, मैं भी मानता हूँ, मैं बोलता भी हूँ कि हर क्वेश्चन का रेस्पेक्ट करना चाहिए, तो ऐसा कभी सोचना नहीं चाहिए जो लोग जो भी जितने भी टीचर है एजुकेटर है वो क्वेश्चन देख के बोलते हैं बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन था, अभी तक पेपर हार्ड ही नहीं हुआ, तो ये गलत बात है। खैर उनकी अपनी जो भी राय है।
अगर मैं इसी क्वेश्चन में बात करूँ तो देखो यहाँ पर सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन है, आप इसको बहुत बेसिक तरीके से बना सकते हो, ठीक है। चूंकि मैं बता चुका हूँ कि देखो जैसा क्वेश्चन सी I S I में होता है ना, क्वेश्चन देख के हम लोग डिसाइड करते हैं कि कौन सा मेथड लगाएं। सी I S I में काफ़ी सारे मेथड होते हैं, कोई रेशियो मेथड से बनाता है, कोई डायरेक्ट बनाता है, कोई फॉर्मूला से बनाता है, वो डिपेंड करता है कि क्वेश्चन कैसा है। अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूँ तो यहाँ पर भी डिपेंड किया कि मैं कैसे बनाऊँ। जैसे कि क्वेश्चन में नॉर्मली क्या बोला, बारह हजार रुपये पर कोई निश्चित दर पर ब्याज मिल रहा है, मतलब पैसे दिए जा रहे हैं, चार महीने के लिए दिए जा रहे हैं, ठीक है। पहले चार महीने तक कुछ मिले, चार महीने के बाद छः हज़ार रुपये और लिया गया। तो मैं सिंपली क्या करता हूँ, मैं रे, मैं रेट मान लेता हूँ आर है। अब आपको पता है अगर बारह हज़ार रुपये है, समझ रहा मेरी बात को, बारह हज़ार रुपये है, अगर बारह हज़ार रुपये को अगर आप केवल चार महीने के तौर पर लोगे, क्योंकि आपको पता है जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो पर एन एम है, तो यहाँ पर तो केवल चार महीने के लिए लिया जा रहा है ना, चार महीने के लिए लिया जा रहा है कि नहीं लिया जा रहा है, लिया जा रहा है। तो इसका मतलब आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा वो क्या होगा, आर बाई थ्री, यानी आर बाई थ्री परसेंट। ये चीज़ आपको समझना था। प्लस फिर नेक्स्ट चार महीने के बाद छः हज़ार और जोड़ दिया गया, यानी अब पैसे कितने हो गए, अठारह हज़ार रुपये हो गए। अब बचे कितने महीने, तो अब बचे हैं आपके आठ महीने, ठीक है। अब क्वेश्चन में क्या बोला था कि जब छः हज़ार रुपये जब लेता है उस वक्त रेट ऑफ इंटरेस्ट डबल हो जाता है। डबल मतलब समझ रहे हैं, यानी रेट अब आपका टू are हो गया है बारह महीने के लिए, तो आठ महीने के लिए लिया गया है। फिर से वही चीज़ मैं बोल रहा हूँ, आठ महीने के लिए लिया गया तो आठ महीने के लिए कितना हो जाएगा, टू बाई थ्री हो जाएगा, चूंकि डबल है तो फोर आर बाई थ्री। तो यही चीज़ सब समझना था, four R by three into hundred percent, यही किसके बराबर है, अट्ठाईस, अट्ठाईस सौ के बराबर है। सॉल्व करो क्वेश्चन, जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से यहाँ से काट देंगे, दो जीरो यहाँ खत्म, दो जीरो यहाँ खत्म, तीन से काटना चाहो तो और काट सकते हो, यानी ये क्या आ गया, फोर्टी are आ गया, प्लस यहाँ से तीन से काट सकते हैं हम लोग साठ बार में, यानी साठ गुना चार दो सौ चालीस आर हो गया, ये हो गया टू एट जीरो जीरो, कितना हो गया टू एटी हो गया, two eighty R equal to two eight zero zero. काट देंगे कितने बार में, दस बार में कट जाएगा, यानी रेट निकल गया दस परसेंट का, ये पर एन एम था ही, तो बस रेट हो गया दस परसेंट। तो जैसा डाटा है वैसे मैंने बना दिया, हो सकता है डाटा अप एंड डाउन हो सकते हैं, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन इस तरीके से पूछा गया था, यहां पर क्या बोला था, पैंतीस लगातार संख्याओं का औसत एन है, पहले दस नंबरों को छोड़कर अगर अगले दस लगातार नंबरों को शामिल करके नया औसत एम है, यदि एम स्क्वायर एन स्क्वायर का वैल्यू दे रखा है छह सौ, तो थ्री एम और फाइव एन का औसत ज्ञात करें। तो ये औसत से क्वेश्चन है। तो यहाँ पर सबसे पहले देखो, सपोज that ये एक चीज़ आपको पता होना चाहिए, इस क्वेश्चन को बनाने से पहले एक चीज़ आपके दिमाग में होना चाहिए। इस तरीके के क्वेश्चन आपके रेलवे एग्जाम में भी बन चुके हैं, आपको पता है, क्योंकि मैं बहुत सारे रेलवे का पेपर सॉल्व कराया तो मुझे पूरा बेहतर तरीके से पता है। सपोज that आपको मैं समझाना चाहता हूँ कि देखो अगर मान लो कोई छोटे छोटे नंबर को आप खुद एज्यूम करके एक बार देखो कि सच में ये ऐसा होता भी है या नहीं होता, आपको खुद समझ आ जाएगा। अगर ये छोटा सा नंबर है, ये तीन नंबर है जो कि लगातार है, ठीक है, इन तीनों नंबर का औसत क्या होगा, दो होगा। औसत निकालना जानते हो ना, sum of the number divided by total number, बीच वाला नंबर ही औसत कहलाता है। अब क्या बोल रहा है, सपोज that अगर मैं इसमें से एक नंबर पीछे से हटा दूं और एक नंबर आगे ऐड कर दूं, तब मेरा औसत क्या हो जाएगा, औसत क्या हो जाएगा, क्योंकि मैंने एक नंबर काटा था और एक नंबर आगे जोड़ा था, तो औसत में भी एक आप और जोड़ दो, क्योंकि लगातार नंबर है इसलिए। तो अब मेरा औसत क्या हो गया, इन तीनों नंबर का औसत मेरा तीन हुआ कि नहीं होगा, होगा कि नहीं होगा। तो यही चीज इस यहां पर भी आपको समझना था, क्योंकि यहां पर भी तो क्या कंजुगेटिव नंबर है ना, लगातार में नंबर है। तो अगर आप पीछे से दो नंबर काटो और आगे दो नंबर जोड़ो तो औसत में भी दो नंबर और ऐड कर दो, क्योंकि वो लगातार में आपका वो नंबर औसत कहलाएगा। समझ आया? जैसे कि मैंने एक नंबर यहां से काटा और यहां पर मैंने एक नंबर जोड़ दिया चार, तो अब मेरा नया औसत क्या बन गया, तीन बना कि नहीं बना, तो दो में एक और जोड़ दिए तो तीन बन गया। यही कॉन्सेप्ट यहां पर भी लागू हो रहा है आपका, ठीक है। बस इसी कॉन्सेप्ट का आपको यहां पर यूज करना था। और एक चीज मैं और बताता हूं, एक और कॉन्सेप्ट क्या होता है, सपोज that मैं इसको हटाता हूं, ठीक है, फिर से उसी तरीके से बताऊंगा। मान लो कोई तीन नंबर है, एक दो तीन, इन तीनों का औसत अगर दो है, अगर सपोज that अगर हर डेटा में अगर आप कुछ मल्टीप्लाई करो, चाहे कुछ प्लस करो, चाहे कुछ माइनस करो, अगर हर डेटा में कांस्टेंट तरीके से आप कोई मल्टीप्लाई करते हो या गुना करो, भाग करो, प्लस करो, माइनस करो, तो हमेशा याद रखना जो औसत में भी होता है उतना का ही फर्क पड़ता है। अगर आप हर डेटा में दो दो का गुना कर दोगे तो समझना कि औसत में भी दो से गुना कर लेना, वही आपका औसत कहलाएगा। समझ गए मेरी बात को? ये होता है इसका दूसरा भी, ये भी आपका होता है, ठीक है। तो बस फिलहाल पहला वाला जो मैंने बताया आप उसका मदद से बना सकते थे। मैं मान लेता हूं कि जो औसत है, पहले नंबर का औसत x रहा होगा 35, पहले 35 नंबर का औसत अगर x है तो अब बाद वाला का औसत क्या होगा, x plus ten हो जाएगा। और यही चीज आपको वैल्यू, ये कित-, इसका वैल्यू n दे रखा है, यही ना n है। देखो नहीं नहीं नहीं, मैं एक काम करता हूँ, ये इसको the average thirty five number is n है ना, ठीक है, तो ये मैं n ही मान लेता हूँ क्योंकि x क्यों मानूँ, जब मेरे, मेरे को दे रखा है कि 35 कंसेक्यूटिव नंबर का n आपको दे रखा है, ठीक है, n है, तो अब 10 नंबर पीछे से खत्म करके आगे जोड़ा गया है, तो इसका मतलब आपका नया औसत क्या होना चाहिए, n plus ten होना चाहिए, जो कि यही आपको m के बराबर दे रखा है। समझ आया मैं क्या बोल रहा हूँ, यही है ना m के बराबर। अब ये दूसरा कंडीशन है, यहाँ से आप m और n का वैल्यू निकाल लो, बात खत्म, बात खत्म, बात खत्म। तो ये हो गया m square, यानी m का स्क्वायर क्या हो जाएगा, n plus ten का होल स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पर आपका माइनस n का स्क्वायर।
ये हो गया सिक्स हंड्रेड। अब सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर आप एन, एम और एम का वैल्यू निकालोगे तो यहाँ से आप ऐसे भी हालांकि पता लगा सकते थे, यहाँ पर आप हालांकि ऐसे भी पैसा पता लगा सकते थे कि जब आपको प्रोडक्ट दे रखा था 600 M square minus N square, तो यहाँ से भी आपको पता चल जाता अगर थोड़ा सा अगर दिमाग आपका एक्टिव होता तो कि पैंतीस, पैंतीस का स्क्वायर और 25 का स्क्वायर जब आप लेस करोगे तो 600 आ जाएगा। तो यहाँ नहीं आपको समझ आ रहा 10 का अंतर भी है, ये चीज़ समझ पाते। हालांकि आप जो मैंने बताया आप यहाँ से भी निकाल सकते थे, यानी n का वैल्यू क्या हो गया 25 हो गया और m का वैल्यू 35 हो गया। अब आपसे औसत पूछा था थ्री एम और फाइव एन का, तो थ्री एम का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो m यानी क्या हो जाएगा, मैं प्लस कर देता हूँ तो m आपका कौन सा था, ये m है, याद रखिएगा ये n है, तो n हो जाएगा 25 गुना पाँच एक सौ पच्चीस हो गया और 35 गुना तीन एक सौ पाँच हो गया, यानी ये कितना आ गया, एक सौ पाँच ही हो रहा है ना, ठीक है ना, कुछ गड़बड़ नहीं हो रहा। तो 105 यानी ये हो गया टोटल 230 और टोटल दो नंबर है था तो डिवाइड कर देंगे, यानी इसका आंसर हो जाता है 115। क्लियर? अगर आपका दिमाग बहुत ज़्यादा एक्टिव होता ना तो आप इतना झंझट में पड़ते भी नहीं, डायरेक्ट आप समझते कि कौन सा दो नंबर का स्क्वायर का डिफरेंस 600 होता है। तो ये चीज़, और अब साथ में दोनों नंबर के बीच में दस दस का अंतर भी होना चाहिए था। यूनिट डिजिट से आप पता लगा सकते थे कि ये 35 और 25 का हो सकता है कहीं ना कहीं। बात समझ गया? एक क्वेश्चन आपका ट्रिग्नोमेट्री से पूछा गया था, ये इस तरीके का। यहाँ पर देखो क्या करना था, यहाँ पर फाइंड द वैल्यू पूछा था। अब देखो यहाँ पर आप देखोगे ध्यान से तो ये साइन पी बीच में आ गया, कॉस पी बीच में आ गया, कॉस पी आ गया और साइन पी आ गया। आपको देख के नहीं पता चल रहा है कि ये कुछ भी हो के लास्ट में घुमा फिरा के जीरो बनेगा। कैसे जीरो बनेगा? ये देखो वेरिएबल है, वेरिएबल है तो आप कोई भी वैल्यू पुट कर सकते हो। अब कोई भी वैल्यू पुट करने से पहले याद रखिएगा वही वैल्यू हम लोग पुट करते हैं जिससे मेरा कैलकुलेशन ईजी बना रहा है। बात समझ रहे हो? तो बस मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, यहाँ पर पी का वैल्यू मैं यहाँ पर जीरो डिग्री पुट कर दे रहा हूँ, जिससे मेरा इजी बना रहा है कैलकुलेशन। अब आपको पता है साइन जीरो जीरो होता है, यानी रूट थ्री हो गया। नीचे क्या हो जाएगा, cos zero, cos, cos zero क्या हो जाएगा, कॉस जीरो वन होता है, चूंकि वन माइनस टू यानी ये माइनस वन ही रह जाएगा। उसी तरीके से प्लस कॉस जीरो वन, तो यहाँ पर टू और एक थ्री हो गया, कुछ गड़बड़ नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो कॉस जीरो वन हो गया, टू प्लस थ्री हो गया, और नीचे क्या हो जाएगा, पी यानी जीरो हो गया, ये रूट थ्री हो गया। अब आपको पता है ये तो क्यूबिक है, क्यूबिक चलने दो, रूट थ्री से काट देंगे एक बार तो ऊपर क्या हो जाएगा, रूट थ्री का क्यूब हो जाएगा। क्योंकि देखो माइनस का क्यूबिक करोगे तो माइनस ही आएगा घुमा फिरा के। अब आपको समझ आ रहा है ये माइनस में आ गया और ये प्लस में आ गया, सेम कट के जीरो हुआ कि नहीं हुआ।
ऐसे बना सकते हो। एक क्वेश्चन फिर से ट्रिग्नोमेट्री का, यहाँ पर आपसे पूछा गया था ए का मान क्या होगा, आप इसको भी सॉल्व कर सकते थे। यहाँ पर भी आप बेसिक से बना सकते थे, ए क्यूब बी क्यूब का फॉर्मूला लगा सकते थे, या फिर आप कोई वैल्यू पुट कर सकते थे जिससे आपका कैलकुलेशन ईजी बन जाए, ये आपके ऊपर था। तो फिलहाल आपकी मर्जी है आप कैसा यहाँ पर बनाना चाहो। यहाँ पर अगर आप देखोगे ए क्यूब बी क्यूब के फॉर्म में आ चुका है। अब आप इसको नहीं बना लोगे आसानी से, मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकता हूँ ना, ए इक्वल टू टू, यहाँ पर मैं ऐसे लिख सकता हूँ नहीं लिख सकता, मुझे इतना बताओ। साइन स्क्वायर का मैं क्यूबिक करूंगा, ठीक है, अल्फा ये क्यूबिक करूंगा और प्लस ये हो गया कॉस का स्क्वायर करके मैं ये क्यूबिक कर रहा हूँ, ठीक है। ये बेसिक कॉन्सेप्ट हो गया जहां से आपको चीज़ समझना था। अब ए क्यूब बी क्यूब, तो sine square alpha plus cos square alpha का वैल्यू क्या होता है, वन ही हो जाएगा, यानी घुमा फिरा के आपके पास क्या बचेगा, टू। और फॉर्मूला क्या होता है, थ्री, थ्री, देखो थ्री ये तो इतना हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा three A B, A B मतलब साइन स्क्वायर अल्फा और कॉस स्क्वायर अल्फा, चूंकि ए प्लस बी यानी sine square alpha plus cos square alpha का वैल्यू तो वन ही हो जाएगा, ये इतना आ गया, ठीक है। कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रहा, देख लेते हैं। आ, हाँ ठीक है, ये यहाँ पर वन भी होगा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर मैंने वन को स्किप कर दिया, वन, ये वन होगा तो तभी ना होगा। बस यहाँ पर भी कुछ आप ऐसे कर सकते थे। अब इस तरीका से हो चुका है। अब यहाँ पर भी आप उसी तरीका से यूज़ करोगे, स्क्वायर के फॉर्मेट में भी यूज़ करोगे। जब यहाँ पर आप स्क्वायर के फॉर्मेट में आप यूज़ करोगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा बताओ, यहाँ पर ए, आप इसे ऐसे बना लोगे, ऐसे भी बन जाएगा, ठीक है, जैसे मैं बता रहा हूँ। यहाँ पर भी आप A square plus B square उसके फॉर्मेट में आप इसको निकाल सकते हो, और नहीं तो ये सब ऐसे करने से आप डायरेक्ट अच्छा है कि आप यहाँ पर एंगल भी पुट कर सकते हो। एंगल आपकी मर्जी है, आप जो भी पुट कर सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ पर जीरो पुट कर लेता हूँ एंगल, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए इक्वल टू अल्फा का वैल्यू मैंने जीरो माना है तो साइन जीरो जीरो होता है, यानी कोई मतलब नहीं है लिखने का। यहाँ पर वन, यानी ये आपका वन प्लस जीरो वन ही होगा, माइनस थ्री, यहाँ पर क्या हो जाएगा साइन, तो ये जीरो हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, यानी घुमा फिरा के ए का वैल्यू क्या आ रहा है देखो तो दो और माइनस तीन, माइनस तीन मतलब माइनस वन आ गया, ए का वैल्यू माइनस वन आ गया। ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट वाले ए का वैल्यू माइनस वन आया ना, ए का वैल्यू माइनस वन है, मैं इसमें पुट करता हूँ तो ये क्या हो जाएगा cos three alpha, three minus one, समझ आ रहा तो दो हो गया, अब पाँच में से एक जाएगा चार हो गया, कटेगा तो एक बटा दो आ गया, यानी घुमा फिरा के आपको समझ आया एक चीज, ये equal to one by root two आया। अब आप नहीं कह, आप मुझे बताओ कॉस का value one by root two कितने डिग्री पर होता है, पैंतालीस डिग्री पर होता है, यानी आपको पता चल गया कि cos three alpha equal to cos forty five degree. तो यहाँ पर आप, आप कंपेयर करोगे तो थ्री ए का, थ्री अल्फा का वैल्यू क्या आ जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री, तो अल्फा का वैल्यू क्या आ जाएगा पंद्रह, तो यही तो पूछा था अल्फा का मान, यानी पंद्रह इसका करेक्ट आंसर होता। क्लियर?
चलो एक क्वेश्चन इसको देखो, यहाँ पर क्या बोला था कि in a triangle A B C interior angle bisector angle B exterior angle bisect of C meet at D if, uh, if angle B A C 34 degree find the value of B D C. अब देखो ये एक तो छोटा सा इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा गया था कि कोई एक ट्रायंगल है, ठीक है, ये हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी, ठीक है, interior angle bisector of angle B, ठीक है, जो कि आपका इंटीरियर एंगल बाइसेक्ट हो रहा है, exterior angle bisector of C, ये एक्सटीरियर में बाइसेक्ट कर रहा है एक दूसरे को, ठीक है, एट पॉइंट डी पर। अब क्या बोला, B A C 34 degree है, तो बी ए सी ये क्या हो गया, 34 डिग्री हो गया। आपसे पूछा था find the value of B D C, यानी ये वाला आपसे एंगल पूछ रहा। तो देखो ना ये सेम लाइन पर आपका बाइसेक्ट हो रहा है, मतलब ये 34 डिग्री है तो ये क्या होगा, आधा होगा इसका, यानी सेवन, 17 डिग्री होगा, बात खत्म, यानी इसका आंसर होता है 17 डिग्री। एक क्वेश्चन इसको देखो, बोला गया था ट्रायंगल ए बी सी में एंगल ए बीटा दे रखा था, एंगल बी 2 अल्फा दे रखा था। जैसे आकृति में दर्शाया गया है कि सी बिंदु से एक रेखा सी डी को ए बी समांतर खींचा जाता है, यदि angle A C D alpha है और अल्फा 38 डिग्री के बराबर है, तो आपसे पूछा गया था 5 अल्फा प्लस बीटा का मान ज्ञात कीजिए। अब देखो इस क्वेश्चन में बोला है कि आकृति में दर्शाया गया है, बट हालांकि क्वेश्चन कुछ था नहीं, ठीक है, जहां से मुझे मिला ये क्वेश्चन आपको में था नहीं, तो फिलहाल देखते हैं कि कैसे आपका ये बनेगा। तो नॉर्मली बोला गया अब की बार की कोई एक ट्रायंगल है ए बी सी, ये आपको ए हो गया, ये आपका बी हो गया, ये आपका सी हो गया। आगे क्या बोला है कि through point C a line C D is drawn parallel to A B, यानी सी से आपका एक लाइन ड्रॉ किया गया है जो कि आपका ए बी का पैरेलल है, यानी आप कह सकते हो ये आपका डी हो गया। समझ आ रहा है, ये इसके साथ पैरेलल है, याद रखिएगा ये पैरेलल है, ठीक है, ये आपका ए बी के साथ पैरेलल है। अब आगे क्या बोला गया है कि एंगल ए, ठीक है, आ, आपको पहले दे भी रखा था कि एंगल आपका एंगल ए बीटा होगा, angle B two alpha value होगा। अब आगे क्या बोला गया था कि angle A C D alpha है, यानी ये वाला एंगल आपको दे रखा था अल्फा के बराबर, और अल्फा का वैल्यू दे रखा था 38 डिग्री। अब आपसे पूछा था find the value of 5 alpha plus beta का, केवल इतना आपसे क्वेश्चन में वैल्यू पूछ रहा। तो अब मुझे आप लोग बताओ, अगर ये ए बी, ए बी अगर आपका पैरेलल है सी डी का, ध्यान से देखो, अगर ए बी अगर आपका पैरेलल है, ए बी अगर आपका पैरेलल है, तो सबसे पहले 38 डिग्री अगर ये है तो एंगल बी के, एंगल बी के बारे में कितना बोला गया था, एंगल बी 2 अल्फा के बराबर, यानी ये आपका 76 हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, हो जाएगा। उसी तरीके से पहले आप लोग मुझे बताओ कि अगर सबसे पहले अगर ये दोनों पैरेलल है, अगर ये 38 डिग्री होगा तो ये भी तो 38 डिग्री होगा ना, क्योंकि अल्टरनेट एंगल क्या होता है, इक्वल होता है। क्योंकि देखो ये पैरेलल है और ये आपका ट्रांसवर्स, आपका ट्रांसवर्स टेंजेंट है, तो क्या होगा, अल्टरनेट एंगल इक्वल होगा कि नहीं होगा, इक्वल होगा। तो इसका मतलब आप देखोगे तो एंगल ए तो ही बीटा के बराबर था ना, यानी आपको पता चल गया बीटा भी 38 के बराबर होगा। तो बस फाइव अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू बता दो। अब तो कुछ बचा नहीं क्वेश्चन में। अगर सपोज that अगर आपसे ये वाला एंगल पूछता तो फिर कैसे निकालते, तो वैसे ही अगर ये 76 है तो ये भी मेरा 76 होता। फिर 180 स्ट्रेट लाइन पर, स्ट्रेट लाइन पर कितने डिग्री बनाता है, 180 बनाता है, तो आप यहाँ से निकाल सकते थे ये वाला एंगल कितना होगा। मगर आपसे क्वेश्चन में आप फाइव अल्फा प्लस बीटा का मान पूछा था, यानी फाइव अल्फा और बीटा भी अल्फा का ही बराबर है, यानी सिक्स अल्फा का वैल्यू निकाल दो, तो छः गुना अड़तीस कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो अड़तीस गुना छः मेरा कितना होता है, दो सौ अट्ठाईस, इसका करेक्ट आंसर हो जाता। क्लियर? तो एक क्वेश्चन ये पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब एक क्वेश्चन इसको देखो, यहाँ पर क्या बोला था, in a circle two chord A B C D intersect at P, if angle A F D 135 degree, जैसे कि आपको दिख भी रहा होगा फिगर में, B E C 105 degree, 115 degree, find A P D, यानी ये वाला एंगल आपसे पूछना चाह रहे हैं, ये वाला एंगल। अब मैं इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ आपको समझाने के लिए, ठीक है। ये आपको दिख रहा होगा, कुछ इसमें भी कुछ खास नहीं करना था, बस आपको चीजें समझना था, ठीक है। ये आपसे ये वाला एंगल पूछा। चलो सबसे पहले आप लोग मुझे बताओ, यहाँ से मैं ऐसे ऐसे कर सकता हूँ कि नहीं, इससे यहाँ से, यहाँ से मैं लाइन ड्रॉ कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ, आसानी से कर सकता हूँ। यहाँ से भी मैं लाइन ड्रॉ कर सकता हूँ। अब आप लोग पहले इतना को देखो, ये जो मैं अभी लाइन कर रहा हूँ, ये आपका क्या दिख रहा है आपको, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बन रहा है कि नहीं बन रहा है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बन रहा है कि नहीं बन रहा है। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का प्रॉपर्टी क्या होता है, आमने सामने का साइड यानी अपोजिट साइड क्या होता है, सम 180 डिग्री का सम होता है। अगर ये 135 है तो ये वाला एंगल कितना होगा, 45 होगा या नहीं होगा मुझे बताओ, जरूर होगा, क्योंकि आमने सामने का अपोजिट साइड क्या होता है, 180 होता है। उसी तरीके से जब आप देखोगे अगर ये 115 है, ध्यान से देखो, ये अगर 115 है तो अब इस वाले को देखो, ये भी आपका क्या एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बन रहा है कि नहीं बन रहा है, ध्यान से दिख रहा है आपको, यानी एंगल ई और एंगल डी ये भी आमने सामने का क्या होगा, 180 होगा। तो यहाँ पर 65 हो गया, तो ये मतलब ये आपका 15 हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, 65 हो जाएगा। समझ आया मैं क्या बोल रहा हूँ? तो बस अब आपको पता है कोई भी ट्रायंगल का सम कितना होता है, 180 का सम होता है, तो दोनों को जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, 110। तो 180 में से 110 जाएगा तो कितना होगा, 70 होगा, यानी आपका पता चल गया ये 70 होगा। तो ये क्या है, अपोजिट एंगल है, तो ये भी क्या होगा, 70 का होगा। और टोटल कितना होता है, 360 का होता है, एक सौ सत्तर और 70 कितना हो जाएगा, अरे ये तो है देखो ना खत्म हो गया, ये अगर 70 है तो स्ट्रेट लाइन पे क्या होता है, 180, यानी ये कितना हो जाएगा, 110, बात खत्म, आंसर हो गया वन वन टेन। क्लियर? चलो तो इसको इस तरीके से बनाना था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, यहाँ पर बोला था एक जीवा ए बी एक वृत्त के लघु चाप पर 135 डिग्री का कोण बनाती है, यदि वृत्त की त्रिज्या टू रूट टू सेंटीमीटर है तो जीवा ए बी की लंबाई का पता लगाए। अब यहाँ पर भी क्या बोला है कि कोई एक सर्कल है, अब क्या बोला है कि आपका एक कॉर्ड है जो कि ए बी है। अब क्या बोला है कि माइनर आर्क में आपका एंगल बना रही है, ठीक है, जैसे कि आपको पता होगा ये मेजर आर्क होता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, माइनर आर्क बोलते हैं। तो अब की बार जो एंगल बना रहा है वो इस साइड में बना रहा है, ठीक है, यानी ये वाला एंगल आपको दे रखा है कितना, 135 डिग्री का। अब रेडियस भी आपको दे रखा है, रेडियस कितना दे रखा है, रेडियस आपको दे रखा है टू रूट टू का, यानी ये भी टू रूट टू तो ये भी टू रूट टू। अब आपसे पूछा था लेंथ ऑफ कॉर्ड, यानी ए बी का लंबाई आपसे पूछ रहा है। तो आप मुझे बताओ अगर ये 135 डिग्री बना रहा है, ये 135 डिग्री बना रहा है, तो यहाँ से मैं एसी कॉर्ड पर सरकमफ्रेंस पर ड्रॉ कर सकता हूँ, यानी आपका ये क्या बन गया, एक क्वाड्रिलेटरल बन गया, बना कि नहीं बना। अगर ये आमने सामने का साइड क्या होता है, 180 का सम होता है, अगर ये 135 है तो ये वाला कितना होगा, 45 होगा। और आपको अभी थोड़ी देर पहले मैं बता चुका हूँ, बार बार आप लोग जानते भी हो कि कोई भी कॉर्ड से सेंटर पर जो एंगल बनता है उसका आधा बनता है सरकमफ्रेंस पर, यानी अगर इसके सेम कॉर्ड से अगर आपका सरकमफ्रेंस पर 45 डिग्री बन रहा है तो सेंटर पर कितना बनेगा, 90 बनेगा। ये चीज़ आपको यहाँ से समझना था। अब आप जान गए यानी 90 डिग्री है तो बस अब आप यहाँ, यहाँ पर हाइट एंड डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट यूज़ कर सकते हो, या फिर आप राइट एंगल ट्रायंगल का मदद भी ले सकते हो, जैसा चाहो वैसा बना सकते हो। हम लोग जानते हैं हाइट एंड डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट में हमको ये वाला निकालना है साइड, ध्यान दीजिएगा हमको ये वाला साइड निकालना है। तो अगर ये 90 डिग्री होगा तो बचा दोनों एंगल क्या होगा, 45 45 डिग्री होगा। रेडियस सेम है ना, तो रेडियस दोनों जगह मतलब दोनों साइड सेम है, यानी वन वन रूट टू के रेशियो में होगा। यानी मैं कह सकता हूँ कि मेरे को रेडियस दे रखा है, यानी वन रेशियो का वैल्यू दे रखा है टू रूट टू, तो रूट टू का बर, किसके बराबर होगा, तो रूट टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी इसका आंसर हो जाएगा root two root two two और टू इंटू टू फोर, यानी ये कॉर्ड का लंबाई हो गया आपका चार। ठीक है, आप ऐसे भी देख सकते हो पाइथागोरस थ्योरम से two root two plus two root two का स्क्वायर फोर आ जाएगा। चलिए एक क्वेश्चन ये पूछा गया था, आप लोग इसको ट्राई कर सकते हो, हालांकि क्वेश्चन देखने में केवल लंबा, बाद बाकी क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। क्वेश्चन में डायरेक्ट आपसे पूछा था एस प्लस डी का मान बताओ। एस क्या दे रखा था, एस आपको दे रखा था यहाँ पर, एस आपका स्पीड था, ठीक है, and the average speed of the cover the distance D is, S आपका एवरेज स्पीड है और डी आपका डिस्टेंस है। तो हम लोग डायरेक्ट निकाल लेते हैं। आपको पता है कोई भी दो अगर डिफरेंट स्पीड है तो आप निकालना जानते हो डायरेक्ट से डिस्टेंस। अब आपको पता है डायरेक्ट डिस्टेंस क्या हो जाएगा, दो डिफरेंट स्पीड जो कि क्वेश्चन में दे रखा था साठ गुना पचहत्तर, डिफरेंस क्या दोनों के स्पीड में पंद्रह का डिफरेंस है, कितना का टाइम में डिफरेंस है, तो एक बार वो चौबीस मिनट चौबीस मिनट जल्दी लेट पहुंचता है और दूसरी बार वो आपका चालीस मिनट जल्दी पहुंच जाता है। यानी मैं कह सकता हूँ चौंसठ मिनट का टाइम में डिफरेंस है, तो घंटा में चेंज कर लेते हैं, डायरेक्ट मेरा डिस्टेंस आ जाएगा। सिंपल सब काट सकते हैं, पंद्रह से काटेंगे पाँच बार में, फिर साठ से साठ कट गया, यानी चौंसठ गुना पाँच कितना हो गया, तीन सौ बीस हो गया। ये मेरा आ गया डिस्टेंस, ठीक है, जो आपको निकालना था क्वेश्चन में इतना केवल लेंदी कर दिया गया, एस और डी नाम दे दिया। तो ये मेरा क्या आया, डिस्टेंस आया, ध्यान दीजिएगा ये डिस्टेंस आया। अब एस क्या था, एस आपका औसत गति है, तो दो डिफरेंट स्पीड है तो आप औसत गति नहीं निकाल लोगे आसानी से। मैं इसको हटाता हूँ क्योंकि डिस्टेंस आ चुका है, तो दो डिफरेंट स्पीड है, डिस्टेंस कांस्टेंट है, तो फॉर्मूला क्या होता है, two S one into S two और S one plus S two. तो ये मैं मान के चल रहा हूँ इतना कुछ आपको पता होगा। तो पचहत्तर गुना साठ प्लस साठ और पचहत्तर कितना हो जाएगा, एक सौ पैंतीस हो जाएगा। तो काट सकते हो, पंद्रह से काटोगे नौ बार में, नौ, ये आपका पाँच बार में, तीन से काटोगे भी ये फिर तीन बार में, और ये आपका बीस बार में, तो कितना आ गया सौ और दो सौ, दो सौ बटा तीन, यानी sixty six point six six आ गया मेरा एस। और डी मेरा कितना आया था तीन सौ बीस, तो दोनों को जोड़कर जो भी मेरा आंसर होता वो आपका करेक्ट आंसर होता। क्लियर? तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। अच्छा, एक क्वेश्चन आपका ये भी पूछा गया था चौदह तारीख के शिफ्ट में, ये देख सकते हो। यहाँ पर क्या बोला था कि अर्धवार्षिक के रूप में एक वर्ष के लिए चार हजार रुपये की राशि को पाँच प्रतिशत, पाँच परसेंट प्रति वर्ष के हिसाब से दिया जाता है। दो हजार रुपये का राशि चालीस परसेंट के प्रतिवर्ष के हिसाब से एक वर्ष के लिए तिमाही में दिया गया है। उनके चक्रवृद्धि ब्याज का योग ज्ञात कीजिए। अब ये सब टाइप के क्वेश्चन आपके कैलकुलेटिव हो जाते हैं जहाँ पर आपको जनरली सॉल्व करना होता है। अगर ये एग्जैक्ट क्वेश्चन है तो फिर थोड़ा बहुत ठीक भी है, अगर ऊपर अगर अप एंड डाउन क्वेश्चन का अगर हुआ तो फिर कैलकुलेशन आपका लेंदी बन जाएगा। क्योंकि क्वेश्चन कुछ नहीं है, जैसा बोला बस वैसा आप करते सकते कर सकते हो। अर्धवार्षिक के तौर पे बोल रहा है तो रेट आपका पाँच परसेंट है, तो रेट क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा टू पॉइंट फाइव परसेंट से। समय आपका दो साल का हो जाएगा। अब दो साल के लिए आप टू पॉइंट फाइव का रेट ऑफ इंटरेस्ट से आप बना सकते हो, आपके ऊपर है, चीज़ें आपको समझना है, ठीक है। आप जैसा चाहे यहाँ पर वैसा बना सकते हैं। मैं बार बार बता रहा हूँ, सी I S I एक ऐसा चैप्टर है जहाँ पर आप जैसा समझते हो, जैसा क्वेश्चन का भेस दिखता है वैसा ही आप डील कर सकते हो। समझ गए मेरी बात को, मैं क्या बोलना चाहता हूँ। जैसे कि अगर मैं बात करूँ, देखो यहाँ पर टू पॉइंट फाइव परसेंट है, या तो आप डायरेक्ट नेट इफेक्टिव निकाल सकते हो, या फिर आप रेशियो से भी आप इसको डील करना चाहो तो कर सकते हो। तो मैं दिखता हूँ कोशिश करके एक बार। Two point five rate of interest है तो इसका फ्रैक्शन वैल्यू क्या हो जाएगा, फ्रैक्शन वैल्यू हो जाएगा एक बटा चालीस। इसका मतलब चालीस में एक आपको ब्याज मिल रहा है, तो ये हो गया चालीस, ये हो गया इकतालीस, ये चालीस, ये हो गया इकतालीस, यानी चालीस और गुना चालीस कितना हो जाएगा, सोलह सौ हो जाएगा, और इकतालीस गुना कितना हो जाएगा, सोलह सौ इक्यासी हो जाएगा।
तो ये ये क्या है प्रिंसिपल और ये क्या है अमाउंट। ये मेरा इंटरेस्ट क्या होगा, 81 रेशियो। 1600 किसके बराबर दे रखा है, 4000 के बराबर दे रखा है, यानी कितना गुना ज़्यादा है, सोलह दो बत्तीस, ढाई गुना ज़्यादा है। तो इसका मतलब इक्यासी का भी ढाई गुना कर दो, यही इंटरेस्ट होगा। अब मैं इसको हटाता हूँ, ये सब चीज़ अपने ऊपर है कि कैसे आप बना पाओगे। तो 81 का भी 2.5 टाइम कर सकते हो, तो इक्यासी का 2 टाइम्स करोगे तो एक सौ बासठ हो जाएगा यहाँ पास, और फिर इसका आधा यानी 40.5, यानी फाइव टू छः चार दस, छः चार दस और दो, यानी दो सौ दो दशमलव पाँच इसका इंटरेस्ट आया। अब उसी तरीके से दूसरे वाले का भी इंटरेस्ट निकालो। यहाँ पर क्या था, 40% रेट था और एक वर्ष के लिए तिमाही बोला, क्वार्टरली बोला है, तो क्वार्टरली बोला है तो रेट को हम चार से भाग दे देंगे तो नया रेट बन जाएगा दस परसेंट का, और समय को चार से गुना कर देंगे यानी चार साल का। अब यहाँ पर भी आप डील कर सकते हो। तो उसी तरीका से यहाँ पर भी आपकी मर्जी, आप चाहो तो डायरेक्ट इफेक्टिव निकाल सकते हो, जैसे भी निकालना, बस ये आपको थोड़ा कैलकुलेटिव करना, आपको कैलकुलेट करने में थोड़ा समय लग सकता है, ठीक है। यहाँ पर अगर, अगर, अगर यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी अगर हम लोग रेशियो से बनाएंगे तो शायद थोड़ा बन जाए जल्दी, क्योंकि 10% का फ्रैक्शन वैल्यू एक बटा दस होता है, यानी एक बटा दस मतलब दस में एक आपको ब्याज मिल रहा है, तो ये चार साल तक ऐसे ही हुआ है। तो दस का पावर फोर और ग्यारह के पावर फोर, तो दस का पावर तो ये जीरो हो जाएगा, चार जीरो चपका दो, मगर ग्यारह का पावर फोर है यानी वन थ्री थ्री वन इसका क्यूबिक होता है। तो ये मैं कोशिश करता हूँ गुना ग्यारह से मल्टीप्लाई करने का, ये अमाउंट आएगा, ठीक है। फिर उसी तरीके से हम लोग इंटरेस्ट निकालेंगे, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ग्यारह का मल्टीप्लाई करना तो बहुत ईजी है, एक और तीन एक चार, तीन तीन छः, तीन एक चार और एक, ये हो गया अमाउंट। तो डिफरेंस कितना का आ रहा है, फोर सिक्स फोर वन, यानी ये दस हजार किसके बराबर होगा, ये दस हजार दो हजार के बराबर है, यानी समझ रहे हो इसका पॉइंट टू गुना है, यानी इसका पॉइंट टू, इसमें पॉइंट टू का गुना करोगे तो दो हजार हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर भी इसका पॉइंट टू कर दो, समझ आया मैं क्या बोल रहा हूँ, तो यही मेरा इंटरेस्ट दे देगा, यानी फोर सिक्स फोर वन, ठीक है, फोर सिक्स फोर वन याद रखिएगा, फोर सिक्स फोर वन। चलो फोर सिक्स फोर वन का मल्टीप्लाई कर दो पॉइंट टू से, यही मेरा इंटरेस्ट हो जाएगा। और यहाँ पर प्लस कितना इंटरेस्ट था, दो सौ दो पॉइंट फाइव था। तो ये अगर सच में वाकई में क्वेश्चन आया था तो फिर आपको इतना करना पड़ता, नाइन टू एट पॉइंट टू और टू जीरो टू पॉइंट फाइव, तो पाँच दो सात हो गया, आठ दो दस और एक तीन नौ दो ग्यारह, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाता क्वेश्चन का। चलो माफ कीजिएगा। चलो एक क्वेश्चन ये वाला देखो, एक क्वेश्चन ये है जो कि बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है अभी, सी एच एस एल में ये भी पूछा गया था, हालांकि तेरह तारीख के साथ सेकेंड शिफ्ट में पूछा गया था ये वाला क्वेश्चन। हाँ ये देखो क्वेश्चन में सिंपली आपको जैसा क्वेश्चन दिख रहा है, ये फिगर भी दिख रहा होगा, आपसे पूछा गया था दिए गए चित्र का क्षेत्रफल ज्ञात करें, यानी इस क्वाड्रिलेटरल का आपसे एरिया पूछा था। तो देखो अब तक आप लोगों ने शायद देख भी रखा होगा यहाँ पर इसका सॉल्यूशन। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, अगर इस टाइप के क्वेश्चन अगर आपके पेपर में पूछ लिए जाए तो डायरेक्ट देखना इसका फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला अगर आप जानोगे तो डायरेक्ट आप पुट कर सकते हो। डाटा आप में कुछ भी दे सके, बस कंडीशन देख लेना कि क्या दोनों सही है या नहीं है। आपको यहाँ पर A plus B ninety degree दे रखा था, यानी ये एंगल और ये एंगल का सम 90 डिग्री दे रखा था। कितना कितना होगा नहीं पता। ए बी आपको दे रखा था 20 और सी डी दे रखा था आपको 10। फॉर्मूला क्या होता है, simply x square minus y square by four. समझने का जरूरत नहीं, अगर आपको चीजें समझ नहीं आ रही तो बस इतना समझ के चलो, अगर इस तरह का फॉर्मेट में क्वेश्चन मिल गया तो याद रखना x square minus y square by four, यानी एक्स स्क्वायर मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा, बीस का स्क्वायर चार सौ, चार सौ में से दस मतलब सौ, तीन सौ, तीन सौ बटा चार यानी पचहत्तर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, वरना यहाँ पर आप इसको ट्रेपेजियम में भी बना सकते हो, बहुत सारा सॉल्यूशन अभी तक आ चुका है। ठीक है, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये दोनों साइड इक्वल है, मेरी बात को समझना, ए बी, ए बी दोनों का सम 90 डिग्री है। अगर आप इसको ट्रेपेजियम में अगर इसको आप कन्वर्ट करोगे, यानी ट्रेपेजियम में अगर आप इसको बनाना चाहोगे तो याद रखिएगा दोनों का एंगल सेम ही होना चाहिए, क्योंकि ट्रेपेजियम में क्या होता है, ये पैरेलल होता है इसके, जब ये इसके साथ अगर पैरेलल है तो इसका मतलब ये एंगल ये एंगल दोनों सेम रहेगा तभी पॉसिबल होगा। समझ आ रहा मैं क्या बोल रहा हूँ? यानी इसका मतलब अगर ये दोनों 90 है तो आधा आधा कितना होगा, 45 45 होगा। अब आप यहाँ से ट्रेपेजियम से भी आप इसको बना सकते हो। क्वेश्चन में आप कुछ बचा नहीं, क्योंकि ये नीचे वाला पोर्शन कितना था, नीचे वाला पोर्शन 20 था और ये ऊपर का 10 था, तो यहाँ से आपका ये 10 हो गया, ये 5 हो गया, ये 5 हो गया। अब आप ये वाला हाइट निकाल सकते हो बड़ी आसानी से यहाँ पर हाइट एंड डिस्टेंस का यूज़ करके, तो हाइट भी आपका क्या आएगा, 5 निकल के आ जाएगा। ठीक है, 5 निकल के आ जाएगा। तो बस अब आप यहाँ से निकाल सकते हो, जैसा चाहो वैसा निकाल सकते हो। क्या होता है फॉर्मूला, अगर मैं बात करूँ यहाँ से, ये 20 है ना, तो 20 है आपका 10 है, ठीक है, 5 5 हो गया, बट गया। आ, ये 5 ही होगा ना, मेरे ख्याल से 5 ही होना चाहिए था क्या। Sum of parallel side into height, तो हाइट तो ठीक है, सम ऑफ पैरेलल साइड मतलब क्या हो जाएगा, हाफ, ठीक है, ठीक तो है, half into sum of parallel side, यानी सम ऑफ पैरेलल साइड कितना हो जाएगा, 10 और 10, मतलब आपका 10 और 10 नहीं, ये पूरा हो जाएगा क्योंकि हम लोग ट्रेपेजियम का फॉर्मूला लगा रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा टोटल 20 और 10 कितना हो जाएगा, 30 इंटू हाइट 5, तो ये 15 इस तरीके से। ठीक है, आप इसको सेपरेट सेपरेट भी निकाल सकते थे, ये इतना का एरिया निकाल लेते हैं रेक्टेंगल का तरीके से, 10 गुना 5 50, फिर ये दोनों का एरिया एक ठो का एरिया निकाल कर डबल कर देते तो भी बन जाता। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन इसको देखो, दो स्पर्श रेखाएं, देखो वो जरूरी नहीं अगर आपका पेपर में बनेगा ना वो, तो आप अगर देखना उस तरीके का फॉर्मेट में रहा तो बस वही कर देना x square minus y square, बात बाकी खत्म, ठीक है। एक क्वेश्चन ये देखो, दो स्पर्श रेखाएं पी और पी बी एक बाहरी बिंदु पी से एक वृत्त की तरह खींची जाती है, जैसे कि ए पी बी अस्सी डिग्री है, यदि वृत्त का केंद्र ओ है तो एंगल ए ओ बी का मान क्या होगा। तो ये तो सिंपल से ये आपका हो गया दो टेंजेंट, ये पी हो गया मान लो बाहर में एक्सटीरियर पॉइंट हो गया, और ये ए और ये बी, पता है दोनों एंग, दोनों टेंजेंट क्या होगा, इक्वल होगा। यहाँ पर बोला है कि आपको बोला है कि दोनों आपका सेंटर पर भी मिलता है, यानी ये वाला एंगल आपसे पूछना चाह रहा है क्वेश्चन में, एंगल ए पी बी भी दे रखा है अस्सी डिग्री। तो आप मुझे बताओ ये आपका क्या बन गया, क्वाड्रिलेटरल बन गया कि नहीं बन गया, ये क्वाड्रिलेटरल बन गया कि नहीं बन गया। तो आप जानते हो कि आमने सामने का अपोजिट से एंगल कितना होता है, वन एट्टी होता है। अगर ये अस्सी है तो ये क्या होगा, हंड्रेड होगा, बात खत्म, आंसर हो जाता हंड्रेड डिग्री। क्योंकि टेंजेंट से आपका ये एंगल कितना बनाएगा, टेंजेंट से आपका सेंटर पर अगर ये है रेडियस तो क्या होगा, नाइन्टी डिग्री बनाएगा। तो ये भी देखो नाइन्टी नाइन्टी आमने सामने का साइड वन एट्टी और यहाँ पर भी हंड्रेड और एट्टी वन एट्टी। चलिए एक क्वेश्चन इसको देखो, एक वृत्त के दो समांतर जीवाई की लंबाई आठ सेंटीमीटर, जीवाई के बीच की दूरी छह सेंटीमीटर, तो वृत्त का त्रिज्या ज्ञात करें। फिर से उसी तरीके का क्वेश्चन है, two parallel chord of circle having equal length of eight centimetre each, the distance between the chord is six centimetre, find the radius of circle. अब देखो हैविंग इक्वल लेंथ है, यानी मान लो ये एट सेंटीमीटर का है तो ये भी एट सेंटीमीटर का है, द डिस्टेंस बिटवीन कॉर्ड ये भी दे रखा है छः, ये सेंटर में मान लेता हूँ, यही वाला आपको निकालना है ना, तो कैसे भी बना सकते हो इसको। तो आप ये तो आपका अगर पैरेलल है दोनों का आठ आठ है तो यहाँ सेंटर से डालेंगे तो ये आपका 90 डिग्री पर, यानी आधा आधा इसको डिवाइड करेगा तो ये चार हो जाएगा, तो ये भी चार हो जाएगा। आपको पता है दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना दे रखा था, the distance between chord is six, अगर दोनों के बीच में डिस्टेंस सिक्स का है तो मतलब ये क्या होगा, थ्री हो जाएगा, यानी ये भी थ्री हो गया। आपको पता चल गया कि ये थ्री है भाई, ये चार है, तो ये नहीं निकाल लोगे तीन चार पाँच का ट्रिपलेट, तो ये पाँच हो गया, यानी रेडियस क्या हो जाएगा पाँच, खत्म। एक क्वेश्चन देखो ये पूछा गया तो फिर से कंपाउंड इंटरेस्ट है, दो साल के लिए एक निश्चित राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज आठ सौ बीस रुपये है, यदि दो साल के बाद राशि अगर आठ हज़ार आठ सौ बीस रुपये हो जाता है तो प्रति वर्ष ब्याज के दर बताएं। तो देखो रेट कंपाउंड इंटरेस्ट कितना दे रखा है, आठ सौ बीस रुपये दे रखा है दो साल के बाद, दो साल के बाद अमाउंट हो जा रहा है आठ हज़ार आठ सौ बीस, इसका मतलब प्रिंसिपल क्या रहा होगा, आठ हज़ार रुपया रहा होगा, और ये इंटरेस्ट है दो साल बाद, तो देख लो ना कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट है आठ हज़ार का, यही चीज़ आपको पता चल जाएगा।
तो इसको सॉल्व करोगे दो ज़ीरो ज़ीरो से ज़ीरो, यानी अस्सी गुना आठ दस हो गया, और दो बटा आठ मतलब एक बटा चार मतलब पॉइंट टू फाइव हो गया, यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आया दो साल का, ten point two five rate of interest आया। तो दो साल के लिए अगर मेरा ten point two five percent rate of interest आ रहा है तो इसका मतलब रेट क्या रहा होगा, पाँच परसेंट रहा होगा। तभी हम लोग नेट इफेक्टिव में जानते हैं पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच गुना पाँच बटा सौ, यानी इसका मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, पाँच है। खत्म। इसको भी रेशियो से आप डील कर सकते थे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन इसको देखो, दो स्पर्श रेखाएँ पी ए और पी बी एक बाहरी बिंदु पी के एक वृत्त की तरह खींची जाती है। एंगल ए पी बी सत्तर डिग्री है। यदि वृत्त का केंद्र ओ है तो एंगल ए ओ बी का मान क्या होगा। फिर से उसी तरीके का क्वेश्चन है शायद ना, फिर से ये बहुत पॉपुलर क्वेश्चन अभी बन रहा है, अभी बहुत बार बार पूछा जा रहा है सभी शिफ्टों में। दो टेंजेंट अगर फिर से आपका ये हो गया पी पर हो गया, ये मैं मिला देता हूँ, ये पी हो गया, ये ए हो गया, ये बी हो गया, such that A P B seventy degree, ये सेवेंटी हो गया, यही पूछा है आपसे, तो ये कितना हो जाएगा, एक सौ दस हो जाएगा, कोई डाउट नहीं किसी को भी। चलो तो उसी तरीके का था। एक क्वेश्चन इसको देखो, दो स्पर्श रेखाएँ पी ए पी बी एक बाहरी बिंदु पी के एक वृत्त की तरह खींची जाती है। अब angle A P B साठ डिग्री है, पी ए बारह सेंटीमीटर है, तो जीवा की लंबाई बताएँ। अब आपसे जीवा पूछ लिया, देखो यहाँ पर अब ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ये हो गया इस तरीका से, फिर से ये मान लो पी हो गया, ये होगा ए हो गया और ये हो गया बी, ये आपको दे रखा है सिक्सटी, ठीक है, सिक्सटी डिग्री दे रखा है। आपसे ये वाला पूछ रहा है आपकी बार, ये वाला कॉर्ड, तो बताओ कैसे निकालोगे। आपको देख के कुछ समझ आ रहा? अगर आप इसके सेंटर से मानोगे तो आप मेरी बात को समझना, आपको पता नहीं चल रहा है कि आपको ये भी दे रखा है पी ए, ये यानी ये भी दे रखा है कितना बारह, तो अभी तो मैंने बताया दोनों टेंजेंट अगर बाहर में एक्सटीरियर पॉइंट पर मीट कर रहा है तो इसका मतलब दोनों टेंजेंट इक्वल होगा। जब जब दोनों टेंजेंट इक्वल होगा तो इसका मतलब आपका ये दोनों एंगल भी इक्वल होगा। अब आप जानते हो कोई भी ट्रायंगल 180 का सम बनता है तो इसका मतलब ये 60 है तो बचा एंगल भी क्या होगा, 60 और 60 ही होगा। तो ये क्या बन गया, इक्विलेटरल ट्रायंगल बना कि नहीं बना? तो इक्विलेटरल ट्रायंगल का प्रॉपर्टी आपको पता है, तीनों साइड इक्वल होता है, यानी ये 12 ये 12 तो ये भी 12 ही होगा, यानी कॉर्ड का लंबाई 12 होगा। खत्म। एक क्वेश्चन ये पूछा गया था ट्रिग्नोमेट्री में, के का मान आपको बताना था, ये दोनों रूट दे रखा था। अब आपको पता होना चाहिए कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो दो रूट अगर आपको दे रखा है तो सम ऑफ रूट आप निकाल सकते थे। सम ऑफ रूट होता है क्या है पहले तो आप मुझे ये बताओ, माइनस बी बाई ए होता है। माइनस बी मतलब यहाँ पर देखो एक्स का कोफिशिएंट क्या है, माइनस के, यानी माइनस माइनस प्लस, यानी ये क्या हो जाएगा, के हो जाएगा, और ए क्या हो जाएगा, रूट सिक्स हो जाएगा। यानी ये सम ऑफ रूट हम लोगों ने निकाल लिया, तो दोनों रूट का सम कर देंगे, यानी ये आ गया आपका sec A plus sine A, ये निकल के आ गया मेरे पास के बाई रूट सिक्स आ गया। अब प्रोडक्ट ऑफ रूट आप जानते हो निकालना, प्रोडक्ट ऑफ रूट का फॉर्मूला क्या होता है, सी बाई ए, तो सी क्या है, कांस्टेंट रूट सिक्स, और एक्स वाला कोफिशिएंट क्या है, सिक्स, रूट सिक्स है, तो रूट सिक्स रूट सिक्स कट जाएगा। करके दिखाता हूँ, ये कट गया और चूंकि प्रोडक्ट ऑफ रूट यानी मैं कह सकता हूं sec A into sine A हो जाएगा, ये ये कट गया यानी वन आया। अब आप सेक ए को वन बाई कॉस लिख सकते हो, यानी ये कॉस ए हो सकता है इस जगह पर, यानी sine A by cos A क्या होता है, टेन ए होता है, यानी आपको पता कुछ चल रहा है कि टेन ए आपका वन के बराबर है, तो वन टेन का वैल्यू वन कितने डिग्री पर आता है, पैंतालीस पर आता है, यानी ए का वैल्यू पता चल गया पैंतालीस डिग्री। अब आप यहाँ से नहीं निकाल लोगे इस वाले में से के का वैल्यू आसानी से, तो बस निकाल लेना, यहाँ पर सेक 45 डिग्री रख लेना, साइन 45 डिग्री पर रख लेना, जो भी वैल्यू आएगा वो के के साथ आप सॉल्व कर लेना। क्लियर। तो एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था। एक और क्वेश्चन है जो कि ये पूछा गया था, एक चक्र चतुर्भुज ए बी सी डी में भुजा ए डी और बी सी का क्रमश बिंदु डी और सी का विस्तारित किया गया जाता है। यदि डी का बाहरी कोण उनसठ डिग्री है, सी का बाहरी कोण बयालीस डिग्री है, तो कोण ए बी का योग ज्ञात करें। अब ये क्वेश्चन देखो क्या बोला है, पहले तो बोला है कि in a cyclic quadrilateral A B C D, तो ये मैं साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल पहले मैं सर्कल ड्रॉ कर लेता हूँ, उसके अंदर मैं एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ कर लेता हूँ, तो जिस भी तरीके से ड्रॉ कर सकते हो। साइक्लिक है ना, ठीक है, अर्ध अर्ध पे तो नहीं है, ठीक है, चक्रीय चतुर्भुज है। ये मैं मान लेता हूँ ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया और ये डी हो गया। आगे क्या बोला था कि ए डी और बी सी को एक्सटेंड किया गया, ए डी और बी सी को एक्सटेंड किया गया, मतलब इस तरीके से इसको एक्सटेंड किया गया। देखो मैंने ये जो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बनाया वो थोड़ा सा आपको लग रहा होगा स्क्वायर टाइप का, बट आप चीज़ समझ सकते हो, ठीक है। तो आप थोड़ा सा ठीक बनाना, जो क्वेश्चन ने बोला बस मैं उसको फिलहाल ध्यान देता हूँ। तो ये बी सी को एक्सटेंड किया गया। आगे क्या बोला गया है कि if exterior angle of D is 59 degree, exterior angle मतलब ये वाला एंगल दे रखा है 59 डिग्री, साथ में एक्सटीरियर एंगल यानी ये वाला एंगल दे रखा है आपको 42 डिग्री। आपसे पूछा क्या था, find the sum of angle of A और बी, यानी ये वाला एंगल पूछा था। आपको कुछ समझ आ रहा है? देखो ना, अगर ये 42 डिग्री है, ये 42 डिग्री है, तो आपको तो पता है ना स्ट्रेट स्ट्रेट लाइन पर आ, आपका कितना एंगल बनता है, 180 डिग्री का बनता है। यानी अगर ये 59 डिग्री है तो ये जितना भी एंगल होगा इसका और इसका सम क्या होगा, 180 डिग्री होगा। तो मतलब घुमा फिरा के ये अगर 59 डिग्री है तो ये भी 59 डिग्री होगा, अगर ये 42 डिग्री है तो ये भी 42 डिग्री होगा। समझ आया मैं क्या बोल रहा हूँ? तो बस 42 प्लस 59 कर दो, 9 2 11, 5 4 9 10, यानी इसका आंसर हो जाएगा 101 डिग्री। क्लियर? चलिए एक क्वेश्चन ये पूछा गया था, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था आपका, यहाँ पर देखो, ये क्वेश्चन आपका चौदह तारीख को पूछा गया था, यानी कल के दिन में पूछा गया था। यहाँ पर क्या बोला था, in the given figure find the ratio of the area of smallest square to the area of biggest square. अब देखो, इसका भी एक छोटा सा समझने का तरीका होता है। आपका क्या है, एक पहले सबसे पहले एक स्क्वायर है, स्क्वायर के अंदर में आपका एक सर्कल है, फिर उस सर्कल के अंदर में फिर एक आपका स्क्वायर है। समझना मेरी बात को, होता क्या है कॉन्सेप्ट की अगर मैं बात करूं तो देखो होता क्या है ना, ये जितना भी अंदर अंदर में स्क्वायर बनता जाएगा ना तो एरिया भी उसका आधा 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 होते जाएगा, ठीक है, आधा आधा इसका एरिया होता जाएगा। चूंकि ये क्वेश्चन आपके इस तरीके के क्वेश्चन सीजीएल में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। हालांकि ये इतना दूर तक नहीं गया था, केवल एक ही स्क्वायर के अंदर में पूछा था, मतलब यही वाला था आपका लास्ट, यहाँ पर एक और आपका ऐड कर दिया गया, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने क्या बताया कि अगर इस तरीके से अगर स्क्वायर, फिर इसके अंदर में एक सर्कल आएगा, फिर इसके अंदर में आपका एक स्क्वायर आएगा, तो स्क्वायर का एरिया बड़े वाले स्क्वायर के एरिया से आधा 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 होते जाएगा। क्यों होता है? क्योंकि ये चीज़ आप समझ सकते हो, जब आप एक छोटा सा खुद से वैल्यू जब मानोगे ना तो खुद ही आपको पता चल जाएगा। सपोज that आपको पता है ना कि अगर ये स्क्वायर है, इसके अंदर में अगर मैं एक सर्कल ड्रॉ करूंगा तो इस सर्कल का डायमीटर क्या कहलाएगा, इस सर्कल का डायमीटर ही साइड के बराबर होगा ना। अगर ये चार होगा साइड तो इस सर्कल का डायमीटर भी चार होगा, यानी रेडियस क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब इसी सर्कल के अंदर में आपका एक आपका और क्या बन रहा है, स्क्वायर बन रहा है। तो इसका मतलब अब इस सर्कल का जो डायमीटर होगा, यानी इस सर्कल का जो डायमीटर होगा इस स्क्वायर का डायगोनल के अब बराबर होगा। समझ आया? यानी इस सर्कल का डायमीटर इस स्क्वायर के डायगोनल के बराबर होगा। तो जब आप वैल्यू मान के जब आप खुद से एक बार वेरीफाई करके देखना, आप देखना कि एरिया क्या हो जाएगा। जब आप इसका इस डायगोनल से जब आप साइड निकालोगे और साइड से जब आप एरिया निकालोगे ना तो आधा हो जाएगा इस स्क्वायर का। समझ आया? एक बार करके जरूर से देखना। और सेम उसी तरीका से जब आप सर्कल में भी करोगे तो उसका एरिया आधा आधा होते जाएगा। समझ गए मेरी बात को? तो फिलहाल इस क्वेश्चन का अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपसे क्या पूछा था, find the ratio of area of smaller square to the area of biggest square. तो अब आपको उसी तरीके से अगर मैं साइड को अगर मैं चार मान लूं तो इसका एरिया क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। चूंकि आपको पता है उसका एरिया साइड पर ही डिपेंड करता है, आप सोलह ना मान के आप चार भी मान सकते थे, आपके ऊपर था समझने का। तो अब उसी तरीके से जब सोलह होगा तो इसका छोटे वाले का क्या हो जाएगा एरिया, आठ हो जाएगा आधा, फिर उससे भी छोटे वाले का क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, यानी ये छुटकू का हो जाएगा एरिया और ये बड़कू का हो जाएगा, यानी चार बटा सोलह। यही आपसे पूछा था क्वेश्चन में, एक बटा चार। क्लियर? या फिर आप डायरेक्ट भी मान सकते थे कि बड़ा वाला अगर अगर एरिया या फिर साइड पे ही डिपेंड कर रहा है तो अगर वन है तो आधा क्या होगा, वन बाई टू, और उसका भी आधा क्या होगा, वन बाई फोर, यानी इसका आंसर वन बाई फोर इसका करेक्ट होता है।
क्लियर? एक क्वेश्चन ये पूछा गया था, इसको भी देख लो आप लोग। यहाँ पर आपको ये वाला एंगल पूछा गया था, ठीक है, फिगर ऐसी दिया हुआ था, ये भी पूछा गया था। कैसे आप इसको बनाते हैं? यहाँ पर आपको देख के कुछ समझ आ रहा है कि क्या हुआ नहीं हुआ है, कुछ भी एंगल एंगल कुछ देख के नहीं रखा है। अंदर में देखो, अंदर में ये चीज आपको दिख रहा है, इस तरीके से देख के कुछ समझ आ रहा है? ये क्या बन रहा है, पेंटागन बन रहा है कि नहीं बन रहा है? अंदर में पेंटागन बन रहा है। अब तो आपको बताने का जरूरत नहीं, जब पेंटागन बन रहा है तो इंटीरियर एंगल आप निकाल सकते हो। इंटीरियर एंगल निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, सम ऑफ इंटीरियर एंगल होता है N minus two by one eighty degree होता है। चूंकि एक एंगल निकालना है, सिर्फ एक एंगल, तो एन से डिवाइड कर दो। टोटल पांच साइड होते हैं तो पाँच माइनस दो कितना हो जाएगा, तीन। तीन गुना एक सौ अस्सी, या तीन गुना एक सौ अस्सी मतलब पाँच सौ चालीस, पाँच सौ चालीस डिवाइडेड बाई पाँच, यानी एक एंगल होता है पेंटागन का एक सौ आठ डिग्री। अगर पता होता तो यह करने का भी जरूरत नहीं पड़ता। समझ आया मैं क्या बोल रहा हूँ? अब बस इसी तरीके से मैं इसको हटाता हूँ। अब आप चीज़ समझ चुके हैं तो मैं इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ। अब आपको और थोड़ा एक चीज़ बताता हूँ। तो इसका पता चल गया कि एक एंगल होगा 180 डिग्री का होगा। अब आप मेरी बात को समझो, जब सॉरी 108 डिग्री का ना, एक सौ वन एटी क्यों होगा, ये कितना होगा, 108 होगा। अब आपको पता है कि स्ट्रेट लाइन पर, स्ट्रेट लाइन पर एंगल कितना होता है, स्ट्रेट लाइन पर एंगल कितना होता है, 180 डिग्री होता है कि नहीं होता है। तो ये वाला एंगल अब कितना हो जाएगा, 72 होगा कि नहीं होगा। उसी तरीके से ये भी एंगल कितना हो जाएगा, 72 हो जाएगा। देखो ध्यान से, यहाँ पर भी वन, वन जीरो एट होगा तो ये भी तो 72 होगा ना, तो ये भी 72 हो जाएगा। अब कोई भी ट्रायंगल का सम कितना होता है, 180, यानी बहत्तर बहत्तर एक सौ चौवालीस। तो बचाओ ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, 36 डिग्री होगा कि नहीं होगा, खत्म। यही तो समझना था, 36 डिग्री। अब आपसे क्वेश्चन में जो पूछा था बस आ जाओ, यानी ये वाला एंगल आपको पता चल गया 108 और ये आपका 36। अब क्वेश्चन में क्या पूछा था मैं दिखाता हूँ। क्या पूछा था, एंगल ए बी सी, यानी ये वाला एंगल, यानी कितना हो जाएगा 108 प्लस ए एफ डी, यानी एफ डी पूछा है ये वाला एंगल, यानी 36 का डबल 72 प्लस बी सी एफ, यानी ये वाला एंगल, फिर से कितना जाएगा, 3 गुना है तो 108 का 3 गुना यानी 324 हो जाएगा। नीचे में 6 है, ये कितना आ गया 180, यानी 180 ऐड कर दो, 4 8 3 4 504 और ये आपका 6, 6 से काटेंगे कितने बार में कट जा रहा है, 8 6 48 और 2 और 4 यानी छः छः चौबीस, यानी 84 डिग्री इसका करेक्ट आंसर हो जाता। समझ आया? सिंपल था ना, मगर एग्जाम में देखते तो आपको कुछ समझ नहीं आता। ठीक है, चलो ज-, अगर बनेगा तो ऐसे ही करना आपको। एक क्वेश्चन इसको देखो, आपको शायद सेकंड लास्ट क्वेश्चन होगा। यहाँ पर क्या बोला था, एक वृत्त की एक जीवा की लंबाई 16 सेंटीमीटर है, वृत्त का व्यास 20 सेंटीमीटर है, इसके जीवा से 12 सेंटीमीटर की दूरी पर एक और समांतर जीवा है, समांतर जीवा की लंबाई ज्ञात करें। अब यहाँ पर फिर से क्या बोला है कि कोई एक सर्कल है, ठीक है, बड़ा बनाता हूँ, आ, क्वेश्चन में क्या बोला था कि एक वृत्त के एक जीवा की लंबाई 16 सेंटीमीटर है, कोई कॉर्ड है, ठीक है, लेंथ ऑफ कॉर्ड मैं मान लेता हूँ कि ये आपका एक कॉर्ड है। क्वेश्चन में बोला था कि आपका इस सर्कल का डायमीटर कितना दे रखा है, 20 सेंटीमीटर, यानी रेडियस कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा। और दोनों पैरेलल कॉर्ड के बीच में दूरी भी है 12 सेंटीमीटर का, यानी रेडियस से ज़्यादा का दूरी है, तो इसका मतलब आप कह सकते हो कॉर्ड कहीं ना कहीं ऊपर साइड बना होगा। समझ आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? 10 सेंटीमीटर का रेडियस है तो उसके मतलब एक सेंटर से लेके इसी बीच में तो नहीं रहा होगा दोनों का बीच में डिस्टेंस, तो इसका मतलब वो कहीं ना कहीं वहां रहा होगा। तो अब समझो मेरी बात को, अब आपको रेडियस दे रखा है यानी 10, ये हो गया 10। आपको पता है ये सेंटर से डालेंगे लाइन तो परपेंडिकुलर आपका हो जाएगा, यानी ये 90 डिग्री हो गया। तो यहाँ से भी आपका ये आप मान लो ये आपको 10 दे रखा था रेडियस, यहाँ से आप ये भी 10 मान सकते हो, ये भी 10 आप मान सकते हो, क्योंकि रेडियस क्या होगा सभी जगह 10 ही 10 होगा। और ये मेरा एक कोड आप किसी को भी मान सकते हो, ठीक है। एक कोड मैं मान लेता हूं कि एक कोड मेरा 8 हो गया यहाँ और ये भी 8 हो गया, क्योंकि टोटल कोड का जो लंबाई था वो आपका 16 था। अब आप लोग मुझे बताओ, अगर ये 10 है ये 8 है तो ये वाला लंबाई कितना हो जाएगा ट्रिपलेट से, 10 8, तो ये क्या होगा 6 होगा कहीं ना कहीं। अब, अब ये 6 होगा तो आप लोग मुझे बताओ दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना का था, 12 का डिस्टेंस था, यानी ये क्या होगा, ये भी 6 होगा कहीं ना कहीं। समझ आया मैं क्या बोल रहा हूँ? ये कैसे मैंने निकाला 6, ये भी 6 होगा। जब ये 10 है ये 6 है तो ये वाला आप नहीं निकालोगे फिर से ट्रिपलेट से, तो ये क्या हो जाएगा 8 हो जाएगा। तो मतलब ये 8 तो ये भी 8, यानी वो भी कॉर्ड का लंबाई 16 होगा। बात खत्म, यानी दोनों कॉर्ड जो था वो सेम था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और मेरा आज का लास्ट क्वेश्चन जो कि आप लोग देख सकते हो इसको भी, ये भी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आपके वायरल थे, ये भी क्वेश्चन आपके पूछे गए थे सीएचएसएल में, कल के दिन पूछे गए थे 14 तारीख को ये भी क्वेश्चन। तो हो सकता है आने वाले दिनों में और क्वेश्चन पूछा जाए इस तरीके से, क्वेश्चन में कुछ भी आपसे पूछ सकता है क्वेश्चन में, ठीक है। तो आप लोग चीज़ को समझ लो, अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए तो आप लोग डायरेक्ट से बना देना, ठीक है। क्वेश्चन में क्या बोला था गया था, दिए गए चित्र में ए बी चार सेंटीमीटर, बी सी पाँच सेंटीमीटर, सी डी तीन सेंटीमीटर, ई एफ दो सेंटीमीटर, एफ जी छः सेंटीमीटर, ए जी दो centimetre, quadrilateral B C F G का क्षेत्रफल ट्रायंगल ए डी के क्षेत्रफल का अनुपात का पता लगा। यानी आपसे एरिया पूछ रहा है आपका अनुपात quadrilateral B C F G का एरिया और आपका ट्रायंगल ए डी का एरिया का अनुपात आपसे क्वेश्चन में पूछना चाह रहा। तो यहाँ पर आप एरिया कैसे निकालोगे, तो यहाँ पर हम लोग साइन लॉ का यूज़ करेंगे। हम लोग यहाँ पर कोई किसी को एंगल मान लेंगे और उसके मदद से हम लोग एरिया निकालेंगे। आपको पता होना चाहिए, कभी अगर आपको कोई भी ट्रायंगल दे दिया जाए, आपको साइड ए और बी दे दिया जाए, इन दोनों साइड के द्वारा एंगल जो भी बने थीटा, तो एरिया हम लोग कैसे निकालते हैं, half into A into B into sine theta, ये आपको पता होना चाहिए। तो बस इसी मेथड से हम लोग यहाँ पर सभी का एरिया निकालेंगे। अब चूंकि यहाँ पर एंगल भी हम लोगों को नहीं दिया हुआ है, हम लोग किसी को भी एक एंगल मान के वहीं से हम लोग सारे ट्रायंगल का एरिया निकालेंगे। कैसे, अब ये मैं आपको बताता हूँ। तो इसको मैं हटाता हूँ फिलहाल।
इसको थोड़ा जूम कर लेता हूं मैं। अब देखो मैं क्या करता हूं, मैं यहाँ पर मान लेता हूं कि ये वाला जो एंगल ए है इसी को मैं मान लेता हूं कि ये मेरा एक्स एंगल है। चूंकि क्वेश्चन में आपको रेशियो पूछा है तो सारा कुछ कट जाना है, इसलिए यहाँ पर कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको एंगल का जरूरत ही नहीं है फिलहाल। मैं फिर भी करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर आपका मैं मान लेता हूँ कि ये कोई एंगल होगा एक्स, मैं इसी के रिस्पेक्ट में अब मैं मान के बनाता हूँ सारा कुछ, ठीक है। और यही एंगल से हम लोग लेके सारा एरिया निकालेंगे। तो चलो मैं यहाँ पर पहले सारा पॉइंट लिख देता हूँ, क्या क्या कौन कौन साइड है। तो ये वाला साइड आपका फोर है, ये आपका फाइव है, ये आपका थ्री है। उसी तरीके से ये सिक्स हो गया, ये टू हो गया और ये वाला साइड टू है। अब देखो सबसे पहले हम लोग किसका किसका रेशियो निकाल रहे हैं। सबसे पहले ये छोटकू ट्रायंगल का रेशियो निकाल रहे हैं सबसे बड़े वाले ट्रायंगल के साथ, ठीक है। सबसे छोटू ट्रायंगल का ट्रायंगल का एरिया और बड़े वाले ट्रायंगल का एरिया का अनुपात निकाल रहे हैं। तो मैंने क्या बताया था, हाफ इंटू साइड क्या है, एक ठो चार साइड है और एक ठो आपका दो साइड है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, दो है, तो चार गुना दो, और एंगल क्या माना था मैंने, एक्स माना था, ठीक है। चूंकि इसका कोई काम नहीं है मैं फिर भी बता रहा हूं, तो साइन एक्स हो जाएगा। उसी तरीके से अब बड़े वाले ट्रायंगल का मैं मान लेता हूं, तो फिर से एंगल मेरा क्या होगा, साइन एक्स ही होगा। अब मेरा बड़ा ट्रायंगल का साइड कितना हो जाएगा, पाँच चार नौ और नौ और नौ तीन बारह, यानी यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, हाफ इंटू बारह गुना और छः दो आठ और एक दस हो गया, और ये भी क्या हो जाएगा, साइन एक्स हो जाएगा। समझ आया? तो ये ये कट गया कि नहीं कट गया, ये चीज़ आप समझते तो आपको इतना करने का जरूरत नहीं था। यानी चार गुना दो आठ, आठ बटा एक सौ बीस यानी एक बटा पंद्रह निकल के आ गया। इसका मतलब जो छोटे वाले ट्रायंगल का एरिया वन होगा तो टोटल का एरिया क्या होगा, पंद्रह होगा। समझ गए, एक और पंद्रह का अनुपात है छोटे वाले ट्रायंगल का। अब देखो ये हम लोगों ने क्या निकाला था, ध्यान से देखिएगा, ये बड़े वाले ट्रायंगल का एरिया और ये छोटे वाले ट्रायंगल का एरिया। अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग इसका इसका अनुपात निकालते हैं। ये छोटे वाले ट्रायंगल का एरिया और ये बीच वाले ट्रायंगल का अनुपात अब निकालेंगे उसी तरीके से। तो फिर से अब मैं हाफ नहीं लिख रहा हूँ, डायरेक्ट लिख रहा हूँ। तो चार और पाँच कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा साइड, यानी नौ गुना यहाँ पर क्या हो जाएगा, छः दो आठ हो जाएगा, ठीक है, डिवाइडेड बाई फिर से छोटे ट्रायंगल का एरिया चार गुना दो। अब की बार मैंने बड़ा वाला को ऊपर रखा है, ठीक है, तो यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ता, इसको आप सॉल्व कर लो। तो नौ अठे बहत्तर और बहत्तर बटा आठ, यानी ये क्या हो जाएगा, नाइन या नौ अठे बहत्तर है ना, तो ये काट दो ना, चार चार, यानी अनुपात क्या निकल के आया, नौ और एक का अनुपात निकल के आया। इसका मतलब समझ आया, ये बड़े वाले का एरिया कितना होगा, नौ होगा, नौ रेशियो, और छोटे वाले का कितना है, वन रेशियो। अब आप समझ चुके हो, यानी मेरे को क्या चाहिए था, मेरे को केवल इतना चाहिए था, इतना इतना। तो ये पूरा अगर नौ है और छोटा अगर एक है तो नौ में से एक जाएगा तो कितना बचेगा, आठ बचेगा।
और पूरा बड़ा का कितना था, पंद्रह था, क्योंकि यहाँ पर हम लोगों ने निकाला था एक और पंद्रह का अनुपात था, तो ये क्या आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा। तो सिंपली इसका आंसर हो जाएगा आठ बटा पंद्रह, क्योंकि पूरे ट्रायंगल का एरिया का कितना आया था, पंद्रह रेशियो, और यहाँ आठ, तो आठ बटा पंद्रह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रेशियो देख लेना, रेशियो यहाँ पर बराबर था नौ और एक, और यहाँ पर एक और पंद्रह, ये चीज़ को मैं ध्यान रखिएगा। तो बस आंसर हो जाएगा आठ बटा पंद्रह। तो क्वेश्चन में कुछ भी पूछा जाए आप निकाल सकते हो। क्लियर? चलिए, तो बस ये एक क्वेश्चन पूछा गया था, अब आपका वो भी मैंने करा दिया। तो ये सब थे जो मॉडरेट क्वेश्चन आपके पेपर में अब तक आपके पूछे गए थे, ठीक है। तो आज आपका पंद्रह तारीख है और आज भी पेपर का लेवल नॉर्मल ही रहा है। तो फिर अब मैं इतना ही बोलूँगा कि जितने भी लोगों का आने वाले दिनों में एग्जाम है तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, पेपर जैसा आना है वो वैसे ही आएगा। आप टेंशन लोगे तो पेपर आपका बिगड़ सकता है। आप अपना केवल माइंड सेट करके रखो कि पेपर अगर ईजी आता है तो ठीक है, अगर पेपर कैलकुलेटिव या मॉडरेट आ जाए तो आप इतने दिनों से एनालिसिस देख रहे हो, क्वेश्चन अगर उस तरीके से बने तो आप डायरेक्ट से बना के देख लेना, एक बार चेक कर लेना सारे क्वेश्चन को। हो सकता है कि, और हो सकता नहीं, जरूर से क्वेश्चन इसी तरीके से बनेंगे। अब आपके ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट आपका एग्जाम खत्म हो चुका है। तो बस आप लोगों को अगर क्वेश्चन दिखेंगे, जो आप एनालिसिस में जो चीज़ आप देखे हो, अगर वो क्वेश्चन दिखे तो जरूर से उसको अटेम्प्ट करो, वरना उस चीज़ को स्किप करके आगे बढ़ जाओ। वरना अगर आप कोई भी क्वेश्चन को ईगो में ले लोगे ये सोच के कि आपने इतना सारा एनालिसिस वीडियो देखा है जरूर इसमें से कुछ आएगा आएगा, अगर ये सोच के अगर आप ईगो में ले लिए क्वेश्चन तो फिर आपका पूरा समय बर्बाद कर सकता है, ठीक है। समझ गए आप लोग किस तरीके से करना है। तो बस इसी तरीके से आप प्रैक्टिस करते रहो। आप लोगों को मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से एग्जाम देना। और ये मेरा शायद आज एनालिसिस लास्ट वीडियो होगा, उसके बाद अब तो मैं बनाने से रहा नहीं, तो बस आप लोग अच्छे से पढ़ाई करो, ठीक है। चलिए यहाँ पर मैं फिलहाल वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। सेशन पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर पहली दफा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।